हाँ भाई बच्चों, क्या हाल भैया, कैसे हैं सब लोग? तो दादा आ, आज अपन RELATION AND FUNCTION की बातें करेंगे, ठीक है? कौन सा रिलेशन सर? अरे भाई कोई सा भी रिलेशन, maths के अंदर भी कुछ चीजें होती हैं, उनकी थोड़ी चर्चा करी जाएगी। सेट थ्योरी रिसेंटली हमने पढ़ा, सेट थ्योरी के बारे में कुछ चर्चा करी। सेट थ्योरी से जुड़ा हुआ, सेट थ्योरी से थोड़ा सा कहीं आगे का कॉन्सेप्ट है RELATION AND FUNCTION. अच्छा दादा एक और चीज यहां पर यह है कि हम जो है ना यहां पर इलेवेंथ का ही थोड़ा सा फील लेंगे, इलेवेंथ का ही फ्लेवर के बारे में बात करेंगे, इसका ही टच के बारे में चीजें थोड़ी देखी जाएंगी दादा, राइट? तो इलेवेंथ क्लास के बारे में कहीं ना कहीं चीजों को हम देखने वाले हैं। तो बढ़िया ढंग से अच्छे से दादा सांस लीजिए और बढ़िया बढ़िया सी एनर्जी के साथ एक बार सारे बच्चे इस वीडियो को सारे यार दोस्तों में जल्दी जल्दी दादा शेयर कर दो, ताकि थोड़ा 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 हम चीजें यहां पर कंट्रीब्यूट कर पाए और इतने से दादा अपना काम हो जाएगा। मेरी एनर्जी की जो है ना मुझे यहां पर सेवा मिल जाएगी। चलो RELATION AND FUNCTION. हालांकि दादा इस चैप्टर की बात करी जाए तो ये चैप्टर अपने आप में बहुत मजेदार है, कॉन्सेप्ट मजेदार है और लाइक ट्वेल्थ क्लास में बहुत ज्यादा मीनिंगफुल है, लेकिन हाँ इसकी थोड़ी सी नीम, हल्की सी आधार इसका इलेवेंथ क्लास में ही रख लेते हैं हम लोग, ठीक है दादा। चलो तो बढ़िया से दादा स्टार्ट करते हैं चीजों को। चलो relation and function, relation and function, पहले रिलेशन की बातें करते हैं हम लोग। सर ये कौन से रिलेशन की बात कर रहे हो आप, क्या है ये रिलेशन और इसने हमारे दैनिक जीवन में क्या मदद करी? अरे यार बोलो ना सर, तभी थोड़ा सा मजा आएगा यहां पर। भाई देखते हैं एक बार कैसे क्या सीन है। जैसे दादा रिलेट करना, जैसे यहां पर एक वर्ड है ना रिलेट, रिलेट, चीजों को आपस में रिलेट करना, एक दो चीजों के आपस में एक संबंध स्थापित करना, है ना, कोई भी एक कॉलिंग नेम स्थापित करना, उसी को हम रिलेशन कहते हैं। जैसे दादा मैं आपसे बोलूं, मैंने एक छोटा सा एग्जांपल लिया आपके सामने, बहुत छोटी कहानी है। मैंने कहा भैया five is greater than greater than two, this is a true statement, बात तो सही है, लेकिन सर इसी स्टेटमेंट को अगर मुझे maths के अंदर लिखना हो, मैथमेटिक्स में मैं लिखना चाहता हूं, तो मैं कैसे पांच और दो को आपस में रिलेट करूं कि यह स्टेटमेंट ट्रू हो जाए? अच्छा तो सर कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं यहां पर कहानी यह है कि आप दो चीजों को रिलेट करने की जब बात करते हैं, दो चीज, दो सेट भी हो सकते हैं, दो नंबर भी हो सकते हैं, दो लिस्ट भी हो सकती हैं, दो डेटा को मैच करवाना, दो डेटा में कुछ एसोसिएशन करना। अच्छा समझ रहे हैं सर थोड़ा थोड़ा, कहानी क्लिक हो रही है सर, बातें माइंड में एंटर कर रही हैं सर, स्वाद आ रहा है चीजों में। अच्छा दादा, तो जैसे मैं आपसे यहां बोलूं कि maths के अंदर इस चीज को ना ऐसे लिखा जाता है, five greater than दो, this is the sign of, ये है वो रिलेशन। पांच और दो के बीच में जो रिलेशन है ना, जो इस स्टेटमेंट को ट्रू करेगा वो है दिस साइन। अच्छा, तो this is the relation sign. Relation मजबूत होने चाहिए दादा, रिलेशन साइन। समझ गए सर हम कहानी, यानी कि सर कहानी ओवरऑल ये आ रही है पिक्चर में कि आपको दो चीजों को रिलेट करना है, तीन चीजों को भी कर सकते हैं, चार को भी कर सकते हैं। क्योंकि हम इलेवेंथ पढ़ रहे हैं तो इस चीज का हमें विशेष ख्याल रहेगा कि हम इलेवेंथ की ही चर्चा करेंगे, थोड़ा सा आगे की चीजों के बारे में कमेंट नहीं करेंगे दादा। ओके, तो सर हम समझ गए कि अच्छा रिलेशन का मतलब क्या है। लेकिन maths के अंदर दादा, मैथमेटिक्स के अंदर जैसे बात करी जाए, अगर आपसे maths के अंदर बात करी जाए, कर लेते हैं maths के अंदर बात, कोई बड़ी बात नहीं है सर। maths के अंदर दो डेटा को हम जो है ना आपस में आ, रिलेट करेंगे। जैसे दादा यहां पर एक कुछ छोटी छोटी कहानी है रिलेशन पढ़ने से पहले, ये तो छोटा सा मैंने आपके सामने एक इंट्रो कर दिया जिससे चीजें थोड़ी सी आपके माइंड में आ गई कि रिलेशन का मतलब है किसी भी दो डेटा, तीन डेटा को आपस में मैनेज करना, रिलेट करना, किसी भी पर्सपेक्टिव के आ, साथ चीजों को हम लिंक करेंगे यहां पर। ओके, तो सबसे पहले जो हम पढ़ेंगे यहां पर वो होता है ऑर्डर्ड पेयर। ऑर्डर्ड पेयर, भाई ये क्या नाटक है सर? मैथमेटिक्स कहता है कि दादा सबसे पहले ना आपको ऑर्डर्ड पेयर पढ़ना चाहिए, ऑर्डर पढ़ना चाहिए। ऑर्डर मतलब क्रम। जब हम लिस्ट की बात कर रहे थे, जब हम सेट की बात कर रहे थे, तो चीजों को दादा हम ऐसे देख रहे थे कि अच्छा सर लिस्ट की अगर सेट का हल्का सा रिकॉल, बस साथ साथ रिकॉल भी करेंगे हम दादा, सेट थ्योरी का हल्का से रिकॉल की बात करी जाए, रिकॉल की बात करी जाए तो सेट थ्योरी, सेट मतलब था लिस्ट, जहां पर ऑर्डर मैटर नहीं करता। अच्छा, जैसे दादा मैं आपसे बोलूं कि आपके सामने ना एक लिस्ट रखी गई है, आपके सामने एक लिस्ट रखी गई है कि लेट अपने पास एक लिस्ट है कैपिटल ए जिसमें एलिमेंट है वन कॉमा टू, तो यहां पर ऑर्डर मैटर नहीं करेगा, this is like a unordered pair. अच्छा, लेकिन ऑर्डर्ड पेयर क्या होता है ना, अब चीजें थोड़ी सी मैटर करेंगी। जैसे दादा अगर हम टू बाई टू की बात करें, जैसे गुरु मैं आपसे बोलूं कि अगर आप किसी एलिमेंट को ऐसा लिख रहे हैं वन कॉमा टू, तो इसका मतलब है, या फिर आप ऐसे लिख रहे हैं ए कॉमा बी, तो बेटा इसका मतलब maths के अंदर maths कहता है कि दादा इसका एक मीनिंगफुल वर्ड है, एक मीनिंग है इसका, एक कुछ मजेदार बातें हैं दादा, वो ऐसी हैं कि ए मतलब होता है first element, first element of list या डेटा, कुछ भी कह लो आप, लिस्ट ए। अच्छा, बी जो होता है second element, second element of list B. ये लो साहब, दो डेटा को कहीं ना कहीं हमने सजा के लिख दिया। तो इस तरीके का जो कुछ आता है ना सीन, इसको दादा हम ऑर्डर्ड पेयर कहते हैं। ये ए कहां से आ रहा है? ये पहले डेटा से आ रहा है। बी कहां से आ रहा है? ये सर सेकंड डेटा से आ रहा है, सेकंड लिस्ट से आ रहा है। तो इन जनरल, इन जनरल हम कह सकते हैं कि हमारा वन कॉमा टू कभी भी बराबर नहीं होगा टू कॉमा वन के। अच्छा, यानी कि सर यहां पर एलिमेंट का ऑर्डर मैटर करेगा। एलिमेंट के ऑर्डर के बारे में दादा हम कुछ कमेंट कर सकते हैं। तो दिस इज लाइक दी एक न्यू वर्ड आपको मिला, ordered pair. Okay, ordered pair. तो ठीक है सर, कहानी यहां तक बन गई हमारी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, चीजों को थोड़ा सा देखा जा सकता है। अच्छा, अब बहुत बिल्कुल मैं बेसिक लेके चल रहा हूं दादा। मैंने आपसे कहा कि आपके पास एक एलिमेंट है वन कॉमा टू और ये ऑर्डर बराबर है x minus two comma y के। मैं आपसे बोलूं फाइंड एक्स एंड वाई, बहुत छोटी कहानी है रे। तो सर ऑर्डर्ड पेयर, अगर दो ऑर्डर, एक ऑर्डर का तरीका आपको दे रखा है और ये आपस में अगर इक्वल है तो सर बहुत आसान है। एक्स कोऑर्डिनेट इक्वल होगा फर्स्ट एलिमेंट से, यानी फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट के साथ मैप करेगा और सेकंड सेकंड के साथ। तो यहां से सर क्लियरली एक्स की वैल्यू थ्री आ गई एंड वाई की वैल्यू टू आ गई। ऐसे थोड़ा सा कहीं ना कहीं ठीक छोटी चीजें यहां पर दादा बोली जा सकती हैं। अच्छा, ये तो फिर भी लाइट चीज है अपने आप में। तो ऑर्डर मतलब दादा यहां पर नंबरिंग मैटर करेगी, चीजें मैटर करेंगी। रिलेशन पढ़ने से पहले हमें जो यहां पढ़ना है, हमें जो बातें करनी है, वो बातें हैं दादा कार्टेशियन प्रोडक्ट। कार्टेशियन प्रोडक्ट। अच्छा, ये क्या नाटक है रे दादा? कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या है? कार्टेशियन प्रोडक्ट तो आप इसको ऐसे ही बोलो, सेट ऑफ, सेट मतलब बेटा list, set of all ordered pair, set of all ordered pair of A cross B. Sir ये क्रॉस क्या है? This is, this is like a notation. अच्छा, यानी कि सर हमारे पास जब दो लिस्ट हमें दे रखी होंगी, जब दो लिस्ट की बातें हो रही होंगी, जैसे बेटा लेट हमारे पास एक लिस्ट है जिसके अंदर एलिमेंट हैं कुछ, अ, small A, this is small B and small C. मेरे पास एक लिस्ट बी है बेटा जिसके अंदर एलिमेंट मैंने कुछ भी डेटा रख लिया जो मेरा मन करे, मैंने रख लिया दादा फिजिक्स, केमिस्ट्री, maths, ये लो। अब आपसे अगर मैं पूछूँ कि मुझे ए क्रॉस बी को डिफाइन करो, ए क्रॉस बी के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे, तो ये लो साहब, this is a list of all ordered pair. First element coming from list A, second element coming from list B. तो इसको हम लिखेंगे all A comma B such that A is coming from capital A and B is coming from capital B. अच्छा, तो कार्टेशियन प्रोडक्ट से क्या लेना देना सर इसमें? हाँ, कार्टेशियन प्रोडक्ट से ही लेना देना है। अब तक हम लिस्ट के अंदर एक डेटा पे खेल रहे थे, एक एलिमेंट पे खेल रहे थे, अब collection of all ordered pair आ रहा है, collection of all ordered pair आ रहा है। अच्छा, इससे क्या हो गया यार सर? दादा इससे ये होगा कि जब दो बातों को हम कलेक्ट कर रहे हैं तो इसका मतलब आगे चल के उनमें हम कुछ संबंध स्थापित करेंगे, कुछ रिलेशन की बातें करेंगे। रिलेशन का ये एक छोटा बेटा है फंक्शन, उसकी बातें करेंगे। अच्छा हाँ, तो थोड़ा थोड़ा एक आइडिया दादा हम ले रहे हैं कि चीजों को कैसे एसोसिएट कर सकते हैं, कैसे उन पे काम कर सकते हैं। तो बेटा अगर ए क्रॉस बी की बात यहां करी जाए तो कैसे डिफाइन करोगे आप ए क्रॉस बी को, कैसे डिफाइन करेंगे? सर बहुत आसान, लिख देंगे सर हम ए क्रॉस बी के बारे में जो हमें कहना होगा। ये लो, आपने लिस्ट बोली है ना, तो ए का पहले सर पी के साथ, तो this is A comma P. अच्छा, A comma C, next A comma M math, ये लो। उसके बाद बी कॉमा पी, ये लो, B comma C, B comma maths. अच्छा सर ये ठीक है, मतलब कहीं ना कहीं आप ऑर्डर की बात कर रहे हैं, उनके कलेक्शन की बात कर रहे हैं। नेक्स्ट दादा अपने पास आ जाएगा C comma P, C comma C, C comma M. तो दादा ए क्रॉस बी में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने आए सर? यहां पर हम कह सकते हैं number of element in A cross B. Sir ये क्रॉस क्या मल्टीप्लाई है? नहीं, मल्टीप्लाई नहीं है, it is a symbol, it is a sign. अच्छा केवल साइन है सर? हाँ साइन ही है दादा, और कुछ है ही नहीं, समझती नहीं हो आप बात को यार। अच्छा तो सर इसमें टोटल एलिमेंट आ रहे हैं तीन इंटू तीन छह, नौ आ रहे हैं सर, नौ आ रहे हैं सर। इस नौ को क्या हम ऐसा लिख सकते हैं कि number of element in list A into number of element in list B, तीन इंटू तीन। अच्छा ओ हो हो, लिख सकते हैं सर, लिख सकते हैं। यानी कि सर ये भी एक लिस्ट है, ये थोड़ी सी बड़ी लिस्ट हो गई बस अपने आप में।
सर बढ़ी का मतलब, मतलब कैसे बढ़ी? हाँ, जैसे पहले वहाँ सिंगल डेटा पे काम कर रहे थे, यहाँ थोड़ा सा ऑर्डर्ड में काम चलेगा। अच्छा, इसको बेटा हम डायग्राम से भी देख सकते हैं। जैसे आपने डायग्राम लिस्ट ए लिया, ये वाला, दिस इज लिस्ट ए, इसमें एक एलिमेंट है ए बी सी, और आपने लिस्ट बी बेटा यहाँ पर रखी जिसके अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री, maths, ये लो, समझ रहे हो ना? तो देखो ए का पी से, ए का सी से और ए का एम से, कलर बदल देते हैं, मजा आ रहा है। अच्छा सर बी का पी से, बी का सी से, बी का एम से, अरे हटना नहीं रे, बी का एम से, ये लो, ओके। अब अगर बात करी जाए सर सी के बारे में, तो देखो सी ए पी से, सी सी से, सी एम से, तो this is like a Cartesian product. मैंने तीन कलर के साथ यहां चीजों को लिख दिया है, यही आपका कार्टेशियन प्रोडक्ट होता है। दो डेटा को लिखने का जो तरीका होता है ना, वो दादा यही है। तो this represent, represent Cartesian product, Cartesian product. ठीक है महाराज, यहां तक तो चीजें आप देख सकते हैं कि हाँ भाई कैसे क्या सीन है और कैसे कैसे ज्यादा हम कमेंट यहां पे कर रहे हैं और कैसे चीजों को बोल रहे हैं अपन। ठीक है, अब कितनी भी लिस्ट हो सकती है बच्चों, कितनी भी लिस्ट, छोटी छोटी बातें हैं ज्यादा बस। जैसे मैं आपसे बोलूं कि इन जनरल किसी ने पूछा कि भैया क्या कभी, आ, क्या कभी ए क्रॉस जो बी है वो बी क्रॉस ए के बराबर हो सकता है क्या? तो हम इन जनरल मना कर दें कि यार ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि ऑर्डर का क्रम बिगड़ जाएगा। अगर ऐसा हो रहा है तो अल्टीमेटली हम सामने वाले को कह रहे हैं कि भैया तू वन कॉमा टू और टू कॉमा वन को एक ही चीज लिख सकता है रे, तो जो कि थोड़ा सा दादा कहीं ना कहीं गड़बड़ है। अच्छा, तो सर इन जनरल ऐसा नहीं लिख सकते हम। ठीक है, अब कुछ छोटे छोटे क्वेश्चंस, छोटी छोटी बातें आप देख लो। अभी रिलेशन की बात तो मैंने करी ही नहीं दादा। तो let capital A which is equal to, कुछ एलिमेंट मैंने ले लिए टू कॉमा थ्री कॉमा फोर, ये एक लिस्ट है, एंड कैपिटल बी बेटा मैंने ले लिया लाइक, uh, ए कॉमा बी ऐसा ले लिया है ना। और मैं आपसे बोलूं कि दादा मुझे बताइए number of element in A cross B कितने होंगे, तो अब आप हाथों हाथ बता सकते हैं कि अच्छा सर जितने ए में एलिमेंट हैं उनका मल्टीप्लाई बी के साथ कर दो, यानी number of element in A into number of element in B, जो कि देखते ही देखते सर ये अपने पास आ गया तीन इंटू दो दैट इज सिक्स।
तो हम कह सकते हैं कि उसका जो ए क्रॉस बी आएगा ना, उसमें टोटल नंबर ऑफ जो एलिमेंट्स हैं वो कितने हैं दादा? सिक्स है रे गुरु। अच्छा, ज्यादा लंबा नहीं खींचेंगे, जल्दी जल्दी एक बार चीजों को देखते हैं। ठीक है सर, इतना आइडिया लग गया हमें। अच्छा, अब मैं आपसे बोलूं कि दादा मुझे ए क्रॉस बी की लिस्ट कर दो, ए क्रॉस बी के बारे में लिख दो, तो sir it is a set of all ordered pair, ordered pair का सेट है, तो दादा ये हो जाएगा टू कॉमा ए, इस तरीके से कुछ आएगा। नेक्स्ट आएगा टू कॉमा बी, अच्छा नेक्स्ट आएगा थ्री कॉमा ए, फिर आएगा थ्री कॉमा बी, फिर आएगा दादा फोर कॉमा ए, और फिर आएगा फोर कॉमा बी। ये टोटल सिक्स एलिमेंट आ गए। मैंने आपसे कहा दादा बी क्रॉस ए बता दो एक बार मुझे, तो वो भी आप लिस्ट कर सकते हो। इस बार बी से एलिमेंट उठाएंगे, बी से मतलब A comma two comma A comma three comma A comma four, ये लो। अच्छा, और सर उसके बाद B comma two, B comma three, B comma four, ये लो साहब। और इन जनरल देखा जाए तो ये आपस में बराबर नहीं हो रहे हैं और एक्चुअली होने भी नहीं चाहिए, जैसा कि दादा हमें समझ में आ रहा है। चलो यहां तक तो फिर भी ठीक है। और कुछ छोटे छोटे क्वेश्चन दादा आप और कर सकते हो, जैसे आपसे जो क्वेश्चन कभी पूछ सकता है वो तो ऐसे पूछ सकता है, आपको एक एग्जांपल लिख देगा कि भैया एग्जांपल लिखो आप, लेट ए इक्वल टू आपको एक डेटा दिया है वन टू थ्री एक सेट है, और बी इक्वल टू सब आपको दिया है A comma B comma C, और कैपिटल सी एक सेट है जो आपको स्मॉल पी और आर दे रखा है ऐसा, ठीक है ना। अब डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल में आपसे क्वेश्चन छोटे छोटे बोर्ड लेवल के ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है, है ना। हम धीरे धीरे जरूर अच्छे क्वेश्चंस की बात करेंगे, लेकिन जब कॉन्सेप्ट बिल्ड हो रहे होते हैं, जब चीजों को समझना है, तो थोड़ा सा आराम आराम से चीजों को समझने का प्रयास करेंगे ज्यादा एक बार। अच्छा गुरु, जैसे हो सकता है पहला क्वेश्चन आपसे पूछ ले कि भैया बताइए फाइंड ए क्रॉस बी, जो कि बहुत आसान है, ठीक है ना। हो सकता है दूसरे क्वेश्चन के बारे में बात करें आपसे कि find A minus B cross C. अच्छा, सेट पे खेल रहा है सर, हाँ यार, हो सकता है आपसे पूछ ले find A union B cross C. Okay, हम समझ गए सर, डरने की जरूरत कतई नहीं है, हमारा माइंड अब जो है ना काम कर रहा है। हो सकता है हमसे पूछ ले कि A minus B minus C है ना, और क्रॉस ए, ऐसा पूछ ले। अच्छा ठीक है सर, चलो फटाफट सर ये हमें आता है, इसको आप मत लिखो, कोई जरूरत नहीं है। ये ए माइनस बी क्या है सर? यानी ए के वो एलिमेंट, दादा ए माइनस बी क्या है, इसको ढंग से लिखेंगे तो ए के वो एलिमेंट जो बी में नहीं है, ए के वो एलिमेंट जो बी में नहीं है, तो ए माइनस बी खुद ए आ जाएगा। This is like a one two three, और क्रॉस सी, सी मतलब पी कॉमा आर, और इसको हम अब ऑपरेट आसानी से कर सकते हैं। तो हमें कुछ ऐसे ऐसे डिफरेंट स्टाइल के क्वेश्चंस बेटा पूछ सकता है वो, जिसमें थोड़ा सा सेट का मसाला हो, थोड़ी सी कुछ और चीजें हो, तो वो कहीं ना कहीं आपसे बातें कर सकता है कि हाँ भाई अब थोड़े से बच्चों के बारे में ना चीजें यहां पर देखी जा सकती है कि कैसे क्या सीन है। ठीक है महाराज, तो ये सब छोटी छोटी बातें हैं। सर इसके बारे में बता दो एक बार। तो देखो ए माइनस बी, ए के वो एलिमेंट जो बी में नहीं है तो खुद ए आ गया और माइनस सी हो गया, ये सिंप्लीफाई करने पे क्रॉस ए हो गया। अच्छा और आसान करेंगे तो ए के वो एलिमेंट जो सी में नहीं है तो यहां से भी खुद ए हो गया फिर, तो this is like a cross A. अरे वाह, A cross A sir, A cross A के बारे में क्या कमेंट करेंगे हम और कैसे उस पर बात कर सकते हैं? ठीक है सर, इसका मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि, अ, वन टू थ्री और क्रॉस वन टू थ्री, ये लो अब बना लो जुगाड़ आप। तो वन का मल्टीप्लाई वन के साथ, यानी वन कॉमा वन एक ऑर्डर्ड पेयर है, वन कॉमा टू है ना, वन कॉमा थ्री इस तरीके से चलेगा, टू कॉमा वन, तो टोटल नाइन आ जाएंगी। ये सब छोटी छोटी बातें आप समझ गए दादा कि हाँ अल्टीमेटली सीन क्या हो रहा है और कैसे कैसे उसमें हमें थोड़ा सा कमेंट करना है। चलो सर यहां तक तो बात कहीं ना कहीं बन रही है, यहां तक तो बात कहीं ना कहीं बन रही है और चीजों को हमें आइडिया लग रहा है कि हाँ कार्टेशियन प्रोडक्ट क्या होता है। एक और बड़ी बात वो क्या है सर, कार्टेशियन प्रोडक्ट अपने आप में इतनी मजेदार चीज है ना कि जो आप बचपन से करते आ रहे हैं आपको पता ही नहीं है कि अच्छा साला ये कार्टेशियन प्रोडक्ट है क्या। जैसे दादा हम अब तक किस पे काम कर रहे थे, ए क्रॉस बी पर, जहां पर ए क्या है sir, it is a list. दादा ए क्या है रे, ये लिस्ट है। बी क्या है रे, ये भी लिस्ट है सर। और सर ए में जो एलिमेंट्स हैं वो कैसे हैं सर, वो डिस्क्रीट फॉर्म में थे। सर डिस्क्रीट फॉर्म क्या होती है, मतलब डेटा कुछ ऐसे था, फैला पड़ा था, हल्का हल्का डेटा था, एक कंटिन्यूअस डेटा होता है पानी की तरह। ओ हो हो हो, सेट में सर आपने बताया तो है, बताया है सर, हमें थोड़ा सा क्लिक हो रहा है, बन रही है बात, कर लेंगे सर इसको हम। देखो अब दादा जैसे मैं आपसे बोलूं, मैंने लिस्ट को ले लिया रियल नंबर और दूसरी लिस्ट को भी मैंने ले लिया रियल नंबर, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब सर, इसका मतलब ये हो गया कि वो सारे elements x comma y type के जिनमें एक्स आ रहा है रियल लाइन से और दूसरा वाई भी आ रहा है रियल लाइन से। हाँ ठीक है सर, इससे क्या हो जाएगा लेकिन, अरे दादा ढंग से देखने का, अरे समझने का, दुनिया के वो एक्स वाई जो रियल रियल से आ रहे हैं तो ढंग से अगर देखेंगे तो महाराज ये तो पूरा एक्स वाई प्लेन जनरेट हो गया रे। अरे वाह वाह वाह, पूरा एक्स वाई प्लेन जनरेट हो गया। तो हम कह सकते हैं this is nothing but it is a X Y plane.
तो इससे पूरा एक्स वाई प्लेन जनरेट हो गया। कोई भी एलिमेंट उठा फटाओ जो आपका मन है। मैंने पॉइंट यहां पर एलिमेंट लिया सिक्स कॉमा नाइन पॉइंट फाइव। हाँ सही कहा सर आपने। तो इसका मतलब रियल क्रॉस रियल, ये तो एक एक्स वाई प्लेन है। अच्छा, और सर इसको ऐसे भी कर सकते हैं क्या? एक एलिमेंट मैंने लिया टू कॉमा थ्री कॉमा फोर, ये देखो, तो this two is coming from real line, this three is coming from real line, this four is coming from real line. तो ये जो सेट है, ये जो ऑर्डर है, ये कहां से आ रहा है सर? This is three D. अरे वाह यार, तो सर ये सब कार्टेशियन प्रोडक्ट की महिमा है क्या? हाँ, ये बिल्कुल कार्टेशियन प्रोडक्ट की महिमा है। चीजों को समझो रे दादा, एक बार एंजॉय करो, समझो इस कहानी को। मैं डिटेल में जाऊंगा, लेकिन अभी relation and function को हम ट्वेल्थ और इलेवेंथ के नजरिए से देख रहे हैं, तो हमें इलेवेंथ के हिसाब से चीजें डील करनी है और बहुत लेवल पर समझना है कि अच्छा ये सेट है सर, ये थ्री डी जनरेट हो गई, this is like a x, ये आपका जेड हो गया और ये वाई हो गया, ये थ्री डी हो गया आपका। देखो तो थ्री डी भी जनरेट हो सकता है sir, four D, five D, sir Cartesian product से फोर डी हो सकता है, लेकिन अभी आंखों से हमने चार डायमेंशन की कुछ चीज देखी नहीं है। कुछ चीज मानी जाती है कि हाँ टाइम को फोर्थ डायमेंशन माना गया है, लेकिन मैं आपसे बोलूं फिफ्थ डायमेंशन नहीं देखा सर अभी, लेकिन कार्टेशियन प्रोडक्ट उसको डील करना आज से ही सिखा रहा है आपको, ये है मैथ। वाह यार सर, ये सही है यार सर, माता ये तो मतलब स्वाद आ गया यार चीजों का यार। अच्छा तो दादा ये जो प्रोसेस है ना, इसी को हम कई बार चीजों को और अच्छे तरीके से देखते हैं। तो अब इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी हो सकते हैं, है ना। एक क्वेश्चन है आपके सामने, a Cartesian product A cross A has nine elements. अरे वाह दादा, A cross A has nine elements, कितने एलिमेंट्स हैं? नाइन एलिमेंट्स। तो तुम समझ गए रे गेम, समझ गए रे गेम, क्या गेम है सर? यानी ए के अंदर जो एलिमेंट्स होंगे, क्या मतलब क्लियरली, आगे पढ़ा ही नहीं हमने, clearly A has nine elements, sorry A has three element, three elements. अब वो कह रहा है कि ए क्रॉस ए में कुछ एलिमेंट मिल गए, कुछ लोग पाए गए, तो ए के बारे में बताइए। <laughs> अरे सर दादा, ए क्रॉस ए की अगर लिस्ट बनाई जाए तो इस लिस्ट में टोटल नाइन ऑर्डर्ड पेयर हैं। नौ ऑर्डर्ड पेयर में से कुछ लोग पाए गए हैं, टू कॉमा वन मिल गया एक, एक वन कॉमा थ्री मिल गया, बाकी के क्या होंगे वो आपको बताना है। सर बताना कुछ नहीं है, बहुत छोटी कहानी है दादा, हम तो लिस्ट ए की बात करेंगे। तो लेट कैपिटल ए जो लिस्ट है वो क्या होगी रे अब?
Sir first element coming from first list, यानी कि उस लिस्ट के अंदर टू होगा, सही बात। Sir first element coming from first list, उसके अंदर सर वन भी होगा, बहुत बढ़िया। और second element is coming from second list, और यहां पर तो सेकंड लिस्ट खुद ए है रे, ओ हो हो हो, वाह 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 वाह, यानी कि सर तीन भी इसके अंदर होगा। देखो आप, second element coming from second list, second list भी खुद ए है, तो हमारा पूरा जनरेट हो गया रे। ए आ गया वन टू थ्री, खत्म, ए वन टू थ्री आ गया। अब तो आप बाकी के सात एलिमेंट बता सकते हैं, इवन ए क्रॉस ए भी बता सकते हैं। हम तो ए क्रॉस ए भी लिख देंगे कि ये लो साहब ए क्रॉस ए क्या होगा। देखो this is like a one comma one, one comma two, one comma three, sir ये हो गया two comma one, two comma two, two comma three, next three comma one, three comma two और थ्री कॉमा थ्री, ये लो साहब। तो इस तरीके के क्वेश्चंस दादा आपको यहां पर मिल सकते हैं और चीजों के बारे में कुछ बोला जा सकता है, है ना। तो देखो कार्टेशियन प्रोडक्ट्स की मदद से, अच्छा देखो जैसे अभी एक चैप्टर आप पढ़ेंगे प्रोबेबिलिटी, हम थोड़ी सी अभी से इसकी मदद करते हैं। सर प्रोबेबिलिटी क्या होता है? अरे दादा हल्की सी आदत डाली जा रही है आपको, हल्की सी कुछ बातें आपके सामने रखी जा रही हैं और यहां से कुछ कुछ मजेदार स्वादिष्ट आपको आ, सीखने को मिलेगा। जैसे दादा मैंने आपसे एक एग्जांपल आपके सामने रखा, a coin, a coin tossed thrice, है ना, then using Cartesian, using Cartesian product, Cartesian product find sample space, find sample space कह लो, सैंपल स्पेस कह लो, या फाइंड लिस्ट कह लो, या फाइंड सेट कह लो, एक ही चीज है। अच्छा, यानी कि सर कायदे से देखा जाए तो ये बहुत सारे चैप्टर का मिश्रण अभी से चल रहा है। हाँ, मैथमेटिक्स को आप बड़ी लेवल पे देखने का दादा, चीजों को समझने का, तो आपको आइडिया मिलेगा कि ओहो ये गेम है इसमें, ऐसे हमें कमेंट्स करने हैं, ऐसे कुछ बताना है इसके बारे में। तो दादा देखो कॉइन को तीन बार फेंक रहे हैं आप, जब पहली बार फेंकेंगे तो आपको एच मिलेगा या टेल मिलेगा, ये लो इनटू, जब दूसरी बार फेंकेंगे तो भी एच को टेल, लिस्ट बना रहा हूं मैं, क्रॉस, ये भी एच कोमा टी, ये लो साहब, तीन आइटम का cross product, Cartesian product. Sir आसान है। एक बार सर यहां से देखो, अब न्यू लिस्ट बनाएंगे हम, सर एच एच फिक्स करते हैं पहले, तो देखो एच एच यहां से, यहां से भी एच ले लिया, एक तरीका। वाह, अरे वाह सर यही आता है एक्चुअली, वहां से भी यही आता है। फिर सर हमने लिया एच एच, यहां से टी ले लिया, अरे वहां से एच ही रखा, यहां टी कर दिया, यहां से एच ले लिया, ये लो सर वहां से एच टी कर दिया और यहां टी कर दिया, चार। अब टेल के साथ गेम हो जाएगा, तो tail H T tail H H, हाँ ये लो टेल एच टी, ये देखो मैं यहीं से कर रहा हूं actually, tail tail H tail tail tail. और बच्चों गौर से देखो, सैंपल स्पेस कंप्लीट जनरेट हो गया यूजिंग कार्टेशियन प्रोडक्ट। और आप देखें अगर ढंग से तो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं यहां पर, टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं सर, वो है आठ। और कायदे से ना प्रोबेबिलिटी के नजरिए से देखा जाए तो यहां पर आंसर जो है ना आठ ही आता है। अच्छा तो सर ये कार्टेशियन प्रोडक्ट, हाँ भाई कार्टेशियन प्रोडक्ट को आप ऐसे ही देखेंगे और चीजों पे ऐसे ही कमेंट करेंगे आप, ठीक है ना। तो दादा ऐसी छोटी छोटी चीजों के बारे में हम थोड़ा सा बोल ही सकते हैं कि हाँ यार कैसे कैसे बोला जा रहा है, कैसे कैसे कमेंट कर रहे हैं, कैसी कैसी बातों के बारे में हम थोड़ा सा देख सकते हैं। देखो यूजिंग कार्टेशियन हमने ना सैंपल स्पेस जनरेट कर दिया। तो ये maths जो है ना हर जगह से लिंक है, आप कैसे भी कोई भी बात कर लो, ये कहीं ना कहीं आपको ना लिंक दिखेगा, ऐसा दिखेगा कि अच्छा ठीक है बन रही बात, ठीक है महाराज। अच्छा अगर मैं आपसे बोलूं, अब तो छोटी छोटी बातें यार, मैंने आपसे कहा कि number of element in list A which is equal to six and number of element in list B A cross B which is equal to चौबीस, और find number of element in B. फटाफट आंसर बताओ। अरे सर कैसी बात कर रहे हो, चार होगा, है ना, चार होगा, छोटी कहानी है सर, ये सब नहीं करने का, ये सब नहीं करने का। हाँ ठीक है हम समझ गए, इतना तो हम जानते ही हैं सर, इतना तो हमें कहानी समझ में आ रही है कि हाँ ठीक है कैसे कैसे गेम खेला जा रहा है और कैसे कैसे क्या मतलब है। अच्छा और दादा मैं आपसे बोलूं, बस छोटी छोटी कार्टेशियन को मैंने रिलेशन स्टार्ट नहीं करा रहे अभी, रिलेशन स्टार्ट कार्टेशियन को डील कर रहे हैं, सेट का रिकॉल कर रहे हैं। मैंने आपसे कहा कि भैया x square X square plus Y square which is equal to 25 and x comma y belongs to natural number. तो simplify this list, simplify this list या और रोस्टर फॉर्म। अरे सर ये यहां तक चल के आ गई, हाँ रोस्टर फॉर्म भी आपको बतानी दादा, बताइए एक बार। तो सर कहानी कुछ ऐसी है, देखो हमें वो नेचुरल नंबर लेने जिनके स्क्वायर का सम 25 है। तो सर क्लियरली समझ में आ रहा है, एक तो तीन कॉमा चार होगा पहला ऑर्डर। अच्छा सर चार कॉमा तीन भी हो सकता है, ये भी सही है। तो देखो ये लिस्ट आपकी मिनिमाइज हो गई, बस फिनिश। अच्छा तो सर ये धीरे धीरे, हाँ ये सब ऑर्डर्ड में खेलने की जो आदत है, ऑर्डर में जो गेम करने का जो सीन है ना, वो दादा हमें थोड़ा सा समझना पड़ेगा। और हमारा काम जो है ना यहाँ से, हाँ ठीक है हम कमेंट कर सकते हैं कि यार चीजें थोड़ी सी हमारे यहाँ पर जो है ना बदल रही हैं। अच्छा भाई अब थोड़ी सी दादा मैं जल्दी जल्दी चलता हूँ, हल्की सी बढ़िया सी सांस ले लो दादा। और अब हम बात करते हैं रिलेशन की, अब हम बात करते हैं रिलेशन की। रिलेशन, रिलेट थिंग्स, रिलेट थिंग्स या relate data, relate observation, relate mapping, ये सारी चीजों का आपको रिलेशन करना है, है ना। तो अल्टीमेटली इसकी जो मैथमेटिकल डेफिनेशन है दादा, maths के अंदर जो डेफिनेशन है, तो रिलेशन इज नथिंग बट, या फिर आप उसको प्रैक्टिकली पढ़ोगे, रिलेशन क्या है ना, relation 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 relation. अच्छा देखो इसको, हाँ मैं कुछ नहीं बोलूंगा, तुम समझो, हम ऐसा नहीं करेंगे कि ऐसा होता है, होने मजा नहीं आता है ना, होने मजा नहीं आता। आप ऐसे देखो कि रिलेशन रिलेशन ठीक है, तो मैं एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूं दादा। लेट एक लिस्ट है अपने पास जिसके अंदर एलिमेंट हैं एक दो तीन डॉट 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 दस एलिमेंट, एंड एक लिस्ट बी है अपने पास जिसके अंदर एलिमेंट हैं, मान के चलते हैं अपना दादा ले लेते हैं like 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 ABC ले लो समझने के लिए, मैं तुम्हें, हाँ ठीक है वन टू थ्री ले लेते हैं, चलो वन टू थ्री ये लो, है ना। एंड uh, हम लोग ना बी क्रॉस ए पे काम कर रहे हैं दादा, बी क्रॉस ए पर, और इसको थोड़ा सा डायग्राम से देखने की मदद करते हैं, हल्का सा डायग्राम से देखते हैं। तो डायग्राम से तो दादा बी मतलब ये हो गया आपके पास मसाला पानी, ये लो, और ये आपका हो गया ए। तो this is like a B list और ये ए लिस्ट है, है ना। हल्का सा आप ही बताना भाई, तुम लोग ही बताना कि मैं क्या सोच रहा हूं और क्या कह रहा हूं, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि हाँ सर रिलेशन क्या है, रिलेशन क्या है, रिलेशन क्या है, वो थोड़ा थोड़ा आपको समझ जाएंगे।
सर यहां पर एक एलिमेंट है वन, यहां पर है टू और इधर है थ्री। यहां पर है sir one two three four five six seven eight nine और टेन, ये लो, है ना। अच्छा दादा, अब मैं इनके बीच में ना देखो, इसको अपन मैपिंग भी बोलते हैं, इसको मैपिंग भी बोलते हैं। मैं यहां से कुछ कुछ स्पेसिफिक कंडीशन के थ्रू मेरे मन में चलेगी, आपको गैस करना है, किसी कॉन्सेप्ट के थ्रू मैं मैप करना चाहूंगा यहां पर, है ना, और आपको आइडिया लगाना है कि हाँ कैसे। तो सबसे पहले तो दादा मुझे बताओ कि number of element in B cross A कितने हो जाएंगे? सर इसमें जो टोटल एलिमेंट्स आएंगे वो आएंगे तीस, क्योंकि दस इंटू तीन, तीस आएंगे सर। अच्छा, लेकिन मैं इस बार कुछ स्पेशल मैपिंग ले रहा हूं। मैंने कहा भैया वन की वैल्यू टू, वन की वैल्यू थ्री, वन की वैल्यू, अरे यार इधर ही हो जाना, ठीक है, वन की value four, five, six, seven, eight, nine, ten. List को थोड़ा छोटा कर लेते हैं तो मैं समझाने के लिए इसमें से मैं एक एलिमेंट हटा लेता हूं, दो तक ही लेते हैं बस। भाई आपको थोड़ा क्लिक हो जाएगा कि हाँ यार कैसे क्या चल रहा है, तो दो तक ही लेते हैं दादा, इसमें से थोड़ा सा ये हटा लो, दो तक। दूसरी लिस्ट मैं कुछ रिलेट कर रहा हूं, आपको ढूंढना है कि वो रिलेट, रिलेट क्या है, तो आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा अच्छा आप ना किसी कंडीशन के थ्रू गेम खेल रहे हैं, उसी चीज को हम थोड़ा सा रिलेशन कहना चाहेंगे। मैं दादा टू से अगर कहूं आपसे तो इसको दूसरे कलर से ले लेते हैं, two is going to three, four, five, six, seven, eight, अरे नहीं रे, टेन, इस तरीके से। ये जो आपको दादा बड़ी मस्त ना झाड़ू की जैसी चीजें लग रही हैं, मुझे आराम से सोच के बताओ कि मैंने ना अपने माइंड में लेकर अपने दिमाग से एक तरीके से रिलेट करा है। मैं थोड़ा सा इसको अगर ना फॉर्म के अंदर लिखूं ना तो दादा अपन फॉर्म के अंदर भी लिख सकते हैं। मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूंगा कि दादा ए बी एक लिस्ट है, उसके अंदर एलिमेंट्स हैं, बी एक लिस्ट है, उसके अंदर एलिमेंट्स हैं दादा कितने, पहला एलिमेंट है वन कॉमा टू, अच्छा सॉरी एलिमेंट को ऐसे लिखते हैं, हाँ वन कॉमा टू, और ए एक लिस्ट है उसमें टोटल कितने एलिमेंट्स हैं दस, तो एक दो तीन डॉट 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 दस। अच्छा आपने जैसा कि मैपिंग तो देख, देख ही ली उनकी भाई किस तरीके से मैं मैप कर रहा हूं, लेकिन अब आप इनको अगर लिखना चाहें तो इसमें भी लिख सकते हैं कि मैंने जो लिखा है ना वो कुछ ऐसा लिखा है।
कि वन मैप कर रहा है टू पर, वन कर रहा है थ्री पर, वन फोर पर, वन फाइव पर, one six, one seven, one eight, one nine, one ten. ये लो दादा, है ना। दो जो मैप कर रहा है हमारा, दो मैप कर रहा है टू कॉमा थ्री पर, टू कॉमा फोर पर, टू कॉमा फाइव पर, two comma six, two comma seven, two comma eight, two comma nine और टू कॉमा टेन। ये लो, दिस इज, ये मैंने कुछ आपको एक सेट लिख के दिया है। तो सबसे पहले, सबसे पहले तो मुझे ये बताओ कि ये है क्या, ये जो मैंने कुछ लिखा है ये क्या है? सर हमें नहीं पता, लेकिन हाँ it is a subset of, हम कह सकते हैं कि this list, this list is subset of B cross A. हाँ ये सही बात है, मैं कह सकता हूं कि बी क्रॉस ए का सबसेट है ये, सही है सर, बी क्रॉस ए का सबसेट है। अच्छा चलो सर ये भी सही है, लेकिन दादा अगर आप इसको पकड़ पाए ना तो गेम थोड़ा सा बन सकता है रे, स्वाद थोड़ा आ सकता है कि अच्छा सर हमने पकड़ लिया और यही चीज है कुछ ऐसी। सर आपने जो इनकी मैपिंग करी है ना सर, पीछे दिखा दो यार, डायग्राम से थोड़ा अच्छा लगेगा देखने में। आपने जो मैपिंग करी है ना सर, वो मैपिंग हमें थोड़ा सा तो क्लिक हो रही है कि आपने ना एक माइंड में कुछ लेके चले हो आप। आ, क्या मैपिंग करी है सर, इसको हम maths के अंदर कैसे लिखेंगे? मुझे समझ में आ रहा है कि हाँ एक कंडीशन के थ्रू आप मैप कर रहे हैं सर। आ, सर वन वन पे नहीं गया, वन, ओ हो हो हो, समझ गए सर, समझ गए सर, बन गई बात। यानी कि सर आप जो मैप कर रहे हैं, आप यहां पर इन दोनों में कुछ एक संबंध स्थापित कर रहे हैं। वो संबंध दादा ये है कि आप ये कहना चाह रहे हैं कि वन जितनों से छोटा है यहां पर उन सब पे मैप होगा, दो जितनों से छोटा है उन सब पे मैप होगा। यानी कि सर अगर मैं इस चीज को स्मॉल ए बोलूं और इस चीज को सर मैं स्मॉल बी बोलूं तो मैं इस चीज को स्थापित कर सकता हूं। ये सर आपने ना अल्टीमेटली इसी चीज को दादा हम ऐसे लिख सकते हैं कि वो सारे ए कॉमा बी जहां पर, वो सारे ए कॉमा बी जहां पर ए आ रहा है लिस्ट बी से एंड बी आ रहा है, मैंने थोड़ा उल्टा लिख दिया, बी आ रहा है लिस्ट ए से and A is less than B. ओ हो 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 हो, पकड़ लिया सर। और इसी को दादा हम बोलते हैं रिलेशन। रिलेशन, ये भी रिलेशन है, रिलेशन। अच्छा यानी कि सर कायदे से maths के अंदर अगर लैंग्वेज बोली जाए तो relation is nothing but it is a subset of Cartesian product. सही बात है सर, फिनिश। अच्छा, इतना ही रिलेशन होता है। हाँ, इसी चीज को दादा हम कहते हैं रिलेशन। इसी चीज को दादा हम कहते हैं कि this is like a relation. अच्छा, तो सर यहां पर हम ये भी कह सकते हैं कि relation, relation is a subset of Cartesian product. Cartesian product. ये लो दादा, मैं 11th के हिसाब से ही चलूंगा, जितना 11th में है उतना ही दादा हम करने की कोशिश करेंगे यहां पर। अच्छा, यानी कि सर ये कार्टेशियन प्रोडक्ट का सबसेट है। अच्छा बेटा, अब मुझे एक चीज बताओ, अगर कोई इंसान आपसे बोले कि let number of element in A which is equal to, hmm, P ले लेते हैं and number of element in B which is equal to Q ले लेते हैं बेटा, और अगर आपसे पूछे कि find, find maximum number of relation of relation, find maximum number of relation in A to B, ऐसे भी इसको कई बार डिनोट करा जाता है। अब ना भाई साहब जी घबरा गया कि यार ये क्या बदतमीजी है, ए से लेके बी के बीच में दादा ए यहां पर एक लिस्ट है ए और बी यहां पर एक लिस्ट है, ए से बी के बीच में टोटल मैक्सिमम कितने रिलेशन बन सकते हैं? सर ये ना, ये क्वेश्चन सिर्फ परेशान करने वाला है, बाकी का अगर हम समझदार हैं तो क्वेश्चन हो जाएगा, बड़ी बात नहीं है। जैसे दादा गौर से अगर देखा जाए गुरु, यहां पर ढंग से देखा जाए तो सर हम कह सकते हैं कि रिलेशन कुछ नहीं है, रिलेशन एक सबसेट है। देखो एक सबसेट है, सबसेट है किसका? ए क्रॉस बी का। तो ultimately you have to find, you have to find total number of relation Total number of relation या total number of subset of A cross B, A cross B के जितने सबसेट्स होंगे वो सारे रिलेशन होंगे, सही बात। तो सर ए क्रॉस बी में टोटल एलिमेंट कितने हैं? सर इसमें जो टोटल एलिमेंट हैं वो है पी क्यूब, और टोटल सबसेट कितने होते हैं? अरे सर, सर सबसेट होते हैं टू की पावर पी क्यूब, यानी कि दादा टू की पावर पी क्यू relations बनाए जा सकते हैं। अच्छा तो दादा इस चीज का थोड़ा सा आपको विशेष ख्याल रहे कि हाँ भाई टोटल, अ, नंबर हम कितने बना सकते हैं, कैसे चीजों को देखा जा सकता है और कैसे कैसे काम इन पर कर सकते हैं। तो हाँ रिलेशन की थोड़ी थोड़ी कहानी यहां पर अब थोड़ी थोड़ी बनती दिख रही है, है ना। अच्छा अब बिल्कुल एक एनसीईआरटी का छोटा सा क्वेश्चन करते हैं। जैसे दादा मैंने आपसे कहा कि let list A which is equal to one two three four and list B which is equal to one two and relation, relation define कर दिया बेटा मैंने इस बार, रिलेशन मैं डिफाइन कर रहा हूं जिसको अपन कैपिटल आर से डिनोट करते हैं। मैंने कहा कि तुम्हें वो एक्स कॉमा वाई लेने हैं जहां पर सच दैट एक्स ए से आ रहा है एंड वाई बी से आ रहा है, सच दैट एक्स की वैल्यू जो है ना वाई से छोटी है। ये मैंने डिफाइन कर दिया रिलेशन। ठीक है सर, लिख देंगे। तो दादा इसको मिनिमाइज करके लिख सकते हो क्या? हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं सर। तो रिलेशन की दादा बात अगर करी जाए तो रिलेशन क्या है यहाँ पर लिख दो सर। तो, आ, वन कॉमा टू हो सकता है, वन कॉमा टू हो सकता है, ये लो पहला एलिमेंट है ना सर। टू कॉमा टू तो होगा ही नहीं, देखो नहीं होगा, थ्री तो होगा ही नहीं, तो कुल मिला के रिलेशन में एक ही एलिमेंट आया रे। अच्छा बस इतना ही। हाँ this is like a relation, इसी को बोलते हैं रिलेशन। दो लिस्ट को आपस में किसी तरीके से जोड़ना। सर वो तरीका क्या है, वो कंडीशन क्या है? Sir this is a condition. भाई इसी कंडीशन के थ्रू तो मैं रिलेट कर रहा हूं इनको। तो सर एक चीज बताओ, क्या ये जो रिलेशन होते हैं ये कंडीशन पे चलते हैं? हाँ भाई maths में तो कंडीशन पे चलते हैं सर। हकीकत में, वैसे हकीकत में भी कंडीशन ही है। नहीं सर ये गलत बोल रहे हैं। हाँ कुछ रिश्ते हैं जो कंडीशंस पे नहीं चलते, जैसे माँ का और बेटे का, बेटी का, क्या बाकी के सब हाँ कंडीशनल। तो सर कुछ कंडीशन के थ्रू ही हम दो चीजों को जोड़ पाते हैं। हाँ कंडीशन जरूर होती है। अच्छा कई अच्छी कंडीशन भी होती हैं, ये तो आप जानते ही दादा, नहीं बुरी कंडीशन भी होती है, तो ऐसा नहीं है। तो रिलेशन जब जुड़ेगा, जब रिलेशन बनेगा तो कंडीशन कंडीशनल बनेगा। कुछ डेटा पे कंडीशन होगी तभी आप उस डेटा को मैच कर पाएंगे, समझ रहे हो ना? अच्छा तो ठीक है सर, एक और कॉन्सेप्ट यहां पर आता है डोमेन।
Domain of relation, domain of relation कुछ नहीं लिखना आपको। First element, first element of relation is domain, या set of first element, set of लिख लो चाहो तो, है ना। अच्छा दादा एक और आता है codomain, codomain of relation, relation. तो सेकंड लिस्ट कंप्लीट, सेकंड लिस्ट जो होगी ना वो आपकी कोडोमेन होगी। एक लाइन और आती है रेंज, रेंज, हाँ ये होता है set of second element, set of second element of relation. इसको दादा हम क्या बोलते हैं? रेंज बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? रेंज बोलते हैं दादा, ठीक है ना। तो अब इस पे कुछ एक दो क्वेश्चन देख लेते हैं, बस मैंने लिखे नहीं है, मैं लिख देता हूं, यहां पर मेरे पास लिखे हुए हैं। एक लिस्ट दी है वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। दादा एक क्वेश्चन लिख लो आप और थोड़ा सॉल्व जरूर करना है इसको। तो लेट एक लिस्ट दी है A which is equal to, list के अंदर है one two three four five six, ये लो, है ना। फिर दादा यहां पर बोला है let capital R be the relation, let capital R be the relation, relation, और जो कि डिफाइन किया है उसने कुछ कंडीशन पे कंडीशन दी है, relation on A defined by, defined by, कैसे डिफाइंड किया है उसने, बी इज एग्जैक्टली डिविजिबल। अच्छा दादा वो सारे ए कॉमा बी जिसमें ए और बी कहां से आ रहे हैं, ए से ही आ रहे हैं। अच्छा, and B is exactly divisible by A, ये लो, ठीक है ना। अब question number one, question number one, find domain, find domain of relation R. Question number second है ना, फाइंड, फाइंड क्या पूछा सेकंड में, रेंज पूछी इन्होंने, range of R, range of R, ये लो दादा। थर्ड में पूछा है दादा इन्होंने आपसे, थर्ड में दादा ये कह रहे हैं आपसे कि भैया फाइंड, कोडोमेन, तीनों बातें पूछ ली आपसे ऑफ आर। ये लो कैसे करेंगे दादा, तो कंडीशन दे रखी है सर। कंडीशन के सबसे पहले अपन इस रिलेशन को स्थापित कर लेते हैं। तो सर हमारा जो रिलेशन होगा ना, वो रिलेशन कैसा होगा सर? इसने बोला है वो सारे ए बी जो ए क्रॉस ए से आ रहे हैं, जिसमें जो है ना B is divisible by A, B is divisible by A, यानी इससे डिवाइड हो जाइए। तो सर इसमें जो एलिमेंट्स आ सकते हैं वन कॉमा वन आ सकता है, सही बात है, वन कॉमा टू आ सकता है, वन के साथ सारे आ सकते हैं, वन थ्री आ सकता है, वन फोर आ सकता है, बिल्कुल सही बात है, वन फाइव आ सकता है और वन सिक्स आ सकता है। अब टू वन नहीं हो सकता सर, क्योंकि टू डिवाइड नहीं करता वन को, टू थ्री भी नहीं हो सकता, टू फोर हो सकता है सर, सर टू फोर हो सकता है, मैं ये लिख लेता हूं सर। फिर उसके बाद टू सिक्स हो सकता है। अच्छा तीन की बात करी जाए तो आ, सर टू कॉमा टू भी हो सकता है, हाँ बिल्कुल हो सकता है, डिविजिबल बोला है उसने। अच्छा दादा तीन की बात करी जाए तो सर थ्री कॉमा थ्री भी हो सकता है, थ्री कॉमा थ्री भी हो सकता है और थ्री कॉमा सिक्स हो सकता है सर। नेक्स्ट फोर कॉमा फोर हो सकता है और फोर कॉमा सिक्स नहीं होगा, फाइव कॉमा फाइव हो सकता है, सही बात है, और लास्ट सिक्स कॉमा सिक्स हो सकता है। ये लो, this is a list, this is a relation. Total कितने एलिमेंट्स हैं? Number of elements in relation, number of elements in relation कितने हैं रे दादा? सर छह और तीन नौ और तीन बारह और दो चौदह, सर चौदह एलिमेंट है टोटल, सही बात, ठीक है सर, कोई बड़ी बात नहीं है, इतना तो हम लिख ही सकते हैं। अच्छा डोमेन की बात करें sir, domain of relation, domain sir, domain में first elements of relation, first elements of ordered pair, पहला एलिमेंट वन वन, तो सर वन को एक ही बार लेंगे अपन। सर टू भी आ रहा है उसमें, सही है सर, थ्री भी आ रहा है उसमें, ये भी बहुत बढ़िया सर, फोर भी आ रहा है, पांच भी आ रहा है, छह भी आ रहा है, यानी कि सर डोमेन देखा जाए तो पूरा सेट आ गया। डोमेन क्या है रे? डोमेन पूरा कैपिटल ए आ गया, ये भी बहुत बढ़िया। अच्छा सर वैसे डोमेन की बात करें तो कैपिटल ए आ गया। Range, second element of relation, second element, second element sir एक दो तीन चार पांच छह सब कुछ आ गया सर, ये भी किस्मत से ए है। और कोडोमेन हमेशा सेकंड लिस्ट होती है तो वो भी ए होगी। अरे वाह, तो सर ये थोड़ा थोड़ा एक आइडिया हमें यहाँ पर लग गया कि हाँ रिलेशन में किस तरीके से अपन चीजों को थोड़ा सा मैनिपुलेट कर सकते हैं और कैसे कैसे उसके बारे में कुछ बोला जा सकता है दादा, है ना।
ठीक है दादा, तो अब ये रिलेशन, डोमेन, को डोमेन, ये सारी चीजें छोटी-छोटी आप निकाल सकते हैं। मुझे लगता नहीं कि हाँ कैसे क्या है, कैसे अपन चीज़ों के बारे में थोड़ा सा कमेंट कर सकते हैं और कैसे कैसे उन पर कुछ काम करवाया जा सकता है। बेटा अगेन मैं तुमसे कहूँगा कि मैं इलेवंथ के हिसाब से चीज़ें यहाँ पर सोच रहे हैं हम लोग। अब रिलेशन के कुछ टाइप हैं, वैसे देखा जाए तो रिलेशन के कुछ टाइप्स हैं, कुछ टाइप के रिलेशन होते हैं। तो दादा रिलेशन अगर कुछ टाइप के हैं तो उनमें क्या है ना, कुछ कंडीशन के थ्रू चीजें जोड़ देंगे, लेकिन अगेन जो रिलेशन का टाइप है वो ट्वेल्थ क्लास का कॉन्सेप्ट है, तो अभी अभी हाल फिलहाल हम लोग नहीं करेंगे। अभी हम सिर्फ छोटे छोटे क्वेश्चंस की तरफ ही मूव करने की बातें करेंगे दादा, है ना। अच्छा साहब चलो बात आती है दादा, पिक्चर में एंट्री होती है फंक्शन, बहुत बढ़िया, फंक्शन, फंक्शन ये क्या है सर? ये रिलेशन का एक बेटा है, ये भी एक रिलेशन है, लेकिन ये इसकी कंडीशंस थोड़ी ज्यादा हैं रे, इसकी अपेक्षाएं ज्यादा हैं। तो relation, function is a relation, या फिर कह सकते हैं function is a special type of relation. तो function is a special type, special type of relation. ये लो, अपेक्षाएं ज्यादा है रे इसकी, मतलब इसकी कंडीशन थोड़ी ज्यादा है। रिलेशन फंक्शन कहता है कि भाई मैं कुछ नहीं हूं, जो रिलेशन था वही मैं हूं, लेकिन अब मैं जो मैपिंग करूंगा, फंक्शन को कई बार मैपिंग भी कहते हैं दादा, हम मैपिंग, मैपिंग भी कहा जाता है। हम रिलेशन की तरफ से अगर बात करें तो फंक्शन एक रिलेशन है, रिलेशन का एक बेटा है, लेकिन कंडीशन थोड़ी ज्यादा है रे, अपेक्षाएं थोड़ी ज्यादा हैं। सर क्या अपेक्षा है उनकी थोड़ी बात कर लेते हैं। हाँ तो दादा फंक्शन को एक अलग लेवल पर डिफाइन किया गया है कि फंक्शन, फंक्शन सबसे पहले दो सेट के बीच में डिफाइन होगा, बिल्कुल वो तो हम, हम जानते ही हैं, और दोनों सेट नॉन एम्प्टी होने चाहिए, मतलब लिस्ट में कुछ ना कुछ होना चाहिए। ठीक है सर, तो ये एक लिखने का तरीका है। चलो सर ये भी कोई बड़ी बात नहीं है। अच्छा, इसकी जो कंडीशन है ना वो कैसे मैप करता है, ये कहता है function is defined, function is defined. जो बाप गलती कर रहा था वो बेटे ने नहीं करी। <laughs> क्या गलती? बाप क्या है ना, एक व्यक्ति को कई ट्रिप पे ले जा रहा था, जैसे मैं कुछ क्वेश्चन के थ्रू बताऊंगा आपको। Function is defined from set A to set B such that, in such a way that every element of A, every element of A has a unique image in B. अच्छा सर ये क्या बदतमीजी है? दादा कुछ नहीं है, जैसे एक क्वेश्चन आपका ये रहा और एक क्वेश्चन आपका ये रहा, दिस इज लिस्ट ए, हम उसी क्वेश्चन की बात करते हैं, दिस इज लिस्ट बी। आराम से समझते हैं चीजों को एक बार। इसमें डेटा है वन टू थ्री, इसमें डेटा है वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स, ये लो, या पांच तक ही ले लेते हैं। तो दादा इनके बीच में एक रिलेशन मैंने बनाया था, let capital R be a relation, capital R be a relation is defined by, defined by, relation को मैंने डिफाइन कर दिया कि वो सारे एलिमेंट्स, वो ए कॉमा बी जिसमें ए जो है ना छोटा है बी से, ये लो, मैंने ऐसा रिलेशन बना दिया। अब देखो फंक्शन क्या बोलेगा इस बाप से कि गलती नहीं करने का रे। <laughs> रिलेशन अब कहेगा यहां पर कि भाई बापू जो तूने गलती करी ना मैं नहीं करूंगा। बापू का अलग ही रोल है यहां पर। देखो बापू कह रहा है कि साले सब मस्त रहो। बापू ने कहा कि ठीक है यार तुम्हें घुमाने ले चलते हैं। तो वन से पूछा भाई वन तू कहाँ जाना चाहेगा, किसके साथ मैप होना चाहेगा? कि देखो भैया मैंने एक कंडीशन के थ्रू रिलेशन बनाऊंगा लोगों के साथ। भैया क्या रिलेशन बनाओगे दादा आप, उल्टा सीधा नहीं करने का रे कुछ गुरु। अच्छा ठीक है, तो एक रिलेशन बनाएंगे दादा यहाँ पर हम। रिलेशन क्या बनाएंगे रे? तो रिलेशन ये बनाएंगे दादा हम। वन ने कहा कि देखो यार मेरी जो वैल्यू है वन, मैं अपने से छोटे लोगों से मिलना पसंद करता हूं, मतलब मैं सबसे छोटा रहना चाहता हूं। तो जो वन है ना ये वन के पास नहीं जा सकता रे, इसको फिर टू के पास जाना पड़ेगा। दिस इज मैपिंग, काम कर रहा है। वन जो है दादा थ्री के पास जा सकता है, मैपिंग इसको होल्ड कर रहा है। कंडीशन ये थी कि पहला एलिमेंट सेकंड लिस्ट से छोटा होना चाहिए। काम हो रहा है सर, यहां भी काम हो रहा है, यहां भी काम हो रहा है दादा। तो this is list A, this is a relation. अच्छा अब सर अगर बात करी जाए सेकंड की, सेकंड तीन पे जाएगा रे गुरु। सेकंड कहेगा भैया मैं ना अपने से बड़ों पे जाना चाहता हूं, सेकंड फोर पे फाइव पे भी जा सकता है। कलर दूसरा लेने का रे एक बार, ये लो। तीन की बात करें, तीन चार पे जा सकता है और तीन पांच पे जा सकता है। तो this is like a relation, तीन कलर डिफरेंट मैचिंग कर रहे हैं, ये रिलेशन है एक अच्छे खासे तरीके से। फंक्शन ने कहा, फंक्शन कह रहा है दादा देखो अब हम रिलेशन जरूर बनाएंगे, हम भी रिलेशन बनाएंगे, लेकिन इस बार हमारा जो रिलेशन होगा, इस बार जो हमारा फंक्शन होगा, बापू कह रहा है कि वन ने यहां पर तीन तीन जगह हाथ मार दिया। देखो वन टू के साथ भी मस्ती कर रहा है, वन तीन के साथ भी मस्ती कर रहा है, वन ने मैपिंग चार के साथ भी कर ली, वन ने मैपिंग पांच के साथ भी कर ली। फंक्शन ने कहा कि नहीं रे, ये सब नहीं चलेगा, अब एक आदमी एक ही के साथ जाने का भाई, बाकी क्या बदतमीजी है रे, हम जाने नहीं देगा तुम्हें, अरे यार ऐसा नहीं चलेगा रे। तो भैया वन ने कहा कायकू भाई ऐसा कैसे करेगा तू? तो दादा क्लियरली समझ में आ रहा है रे। फंक्शन कह रहा है कि नहीं रे, फंक्शन की कुछ अलग शर्तें हैं। फंक्शन का कहना ऐसा है कि प्रत्येक एलिमेंट प्लेस्ड होना चाहिए। हम मानते हैं कि लिस्ट ए में से सारे एलिमेंट को जाना चाहिए, जाओ, लेकिन एक एलिमेंट एक के पास जाएगा रे बस, यानी एक की मैपिंग एक के पास। ये डबल गेम नहीं चलेगा, ये विक्ट्री नहीं चलेगी, ये भी नहीं चलेगा, ये भी नहीं चलेगा। ऐसा नहीं होगा कि एक पॉइंट से एक आदमी चार चार जगह जा रहा है, नहीं चलेगा। अच्छा, इसको फंक्शन कहते हैं कि हाँ। तो दादा इसी ने कहा कि भैया हम फंक्शन है एक इनपुट पर। अच्छा, ये इनपुट वर्ड भी आ गया सर। तो फंक्शन के लिए फंक्शन कह रहा है कि फंक्शन, अब इसको कई जगह आप बहुत सारी चीजों में ढंग से भी देख सकते हैं कि this is like a machine, ये डिफाइन करी गई है। तो दादा फंक्शन एक मशीन की तरह है, एक मशीन की तरह है। यहां से आप एक इनपुट डालो, एक इनपुट डालो, कुछ फंक्शनिंग होगी, कुछ फंक्शनिंग होगी और बाद में एक ही आउटपुट आना चाहिए, आउटपुट आना चाहिए। मतलब बहुत सारी चीजें दादा ऐसा समझ लो आप, फंक्शनिंग कुछ हुई, आपने किसी मशीन में कुछ इनपुट दिया, जैसे आपने आ, पंखा चलाना है, बटन दबाया, बटन दबाया, इनपुट दिया, हवा आने लग गई, आउटपुट है। एक और बार बटन दबाया, पंखा ने बर्फ फेंकना स्टार्ट कर दिया, नहीं ऐसा नहीं हो सकता सर, हवा ही देगा वो, मतलब एक बार में एक ही इनपुट देगा। एक और बार बटन दबाया तो पंखा इस बार यहाँ पर कुछ ना क्या ना आपके लिए जूस बना रहा है कि भाई मैं जूस दे रहा हूं आपको, तो ये सब मूर्खता है नहीं। तो फंक्शन ने कहा कि नहीं रे, अब एक बार में एक ही चीज हील करने का, बस हम आपको कुछ देंगे, उस पर प्रोसेसिंग करो, उस पर मशीनिंग करो, फंक्शनिंग करो और कुछ आंसर फटाफट दे दो, बस इतना ही कर सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं कर पाएंगे हम, समझो इस बात को यार। अच्छा, तो इतना ही दादा इसने गेम खेला यहां पर। तो फंक्शनिंग एक इनपुट लेता है और एक ही आउटपुट देता है, इसीलिए दादा फंक्शन की कंडीशन रिलेशन से अलग थी। रिलेशन का पार्ट जरूर है, दुनिया के सारे फंक्शन रिलेशन होते हैं, क्योंकि फंक्शन जो है ना रिलेशन का बेटा है रे, है ना, ये रिलेशन का बेटा है, तो रिलेशन का बेटा है तो रिलेशन तो जरूर होगा, रिलेशन का बेटा है। अच्छा, तो फंक्शन कहेगा दादा, फंक्शन ने कहा कि इसको हटाओ रे, ये सब बकवास बंद करो, हम आपको एक नई मशीन देंगे और आपको आइडिया लगाना है कि आप कैसे सोच रहे हैं। ये लो एक दो तीन चार, दादा यहां पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ ऐसा ले लिया आपने, है ना। और चलो आगे भी ले लो, दस डॉट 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 सोलह डॉट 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 बीस तक, ऐसे कुछ बड़ी लिस्ट है रे, बड़ी लिस्ट है। अब मैंने मैपिंग करी यहां पर दादा, लिस्ट ए से लिस्ट बी की तरफ मैपिंग हो रही है, दिस इज फंक्शनिंग हो रही है, है ना। अब आपको आइडिया लगाना है फटाफट। आपने मशीन के अंदर वन डालना, मशीन ने फटाफट वन निकाल दिया। आपने मशीन के अंदर टू डाला, फटाफट चार निकाल दिया। मशीन के अंदर आपने तीन डाला, फटाफट नौ निकाल दिया। मशीन के अंदर आपने चार डाला, फटाफट सिक्सटीन निकाल दिया। तो दिस इज अ फंक्शन, ये है फंक्शन, इसी को हम फंक्शन बोलते हैं। सर ये क्या बदतमीजी है? हाँ भाई, इसी को फंक्शन कहा जाता है। अच्छा तुम डिफाइन कर सकते हो कि क्या हो रहा है? सर आसान है, अगर सर इसको हम एक्स एलिमेंट कहें और इसको हम वाई एलिमेंट कहें तो इनके बीच में हम फंक्शन डिफाइन कर सकते हैं कि हमारा जो फंक्शन होगा, फंक्शन को हम डिफाइन कर सकते हैं विच इज इक्वल टू वो सारे x comma y such that जहां पर जो है ना y equal to x square हो रहा है, देख लो। अच्छा तो दिस इज ए फंक्शन. अगर आप रिलेशन निकाल पाए तो उसी चीज को दादा हम फंक्शन कहते हैं। समझ रहे हो क्या? तो एक छोटी सी कहानी है फंक्शन को लेकर। अब यहां पर तुम फंक्शन पे कमेंट कर सकते हैं, फंक्शन के बारे में बोल सकते हैं। तो सर फंक्शन अल्टीमेटली बस कहता है कि भाई एक इनपुट लेने का और एक इनपुट में एक ही बार आउट आपको गेम खेलना है दादा। तो अब छोटी छोटी बहुत सारी विशेष बातें हैं, जैसे दादा मैंने आपसे कहा क्या ये फंक्शन है ए बी सी और दिस इज वन टू थ्री फोर, क्या ये फंक्शन है? नहीं सर ये तो कभी नहीं है, विक्ट्री बन गया, ये आदमी दो जगह मुंह मार रहा है, गलत बात है सर, हो ही नहीं सकता, नॉट अ फंक्शन. तो नॉट अ फंक्शन, फंक्शन की डेफिनेशन नहीं है। क्या ये रिलेशन है? रिलेशन हो सकता है, रिलेशन हो सकता है। अच्छा दादा ए बी सी वन टू थ्री, ये तीनों एक के पास चले गए, हाँ दिस इज अ फंक्शन, ये हो सकता है फंक्शन। कंडीशन ये थी कि एक आदमी एक के पास जाए, एक के पास जाए, एक आदमी एक के पास जाए। अब वो जो एक है वो चीटिंग भी कर सकता है आपके साथ, वो यहाँ भी मस्ती कर रहा है, बी के साथ भी मस्ती कर रहा है, सी के साथ भी मस्ती कर रहा है, तो ये चीटिंग वाला गेम हो सकता है, बट फंक्शन है, स्टिल फंक्शन। फंक्शन कहता है कि आपके पास हक है एक के पास जाने का बस। तो this is like a one one, मतलब सॉरी फंक्शन। फंक्शन को और ज्यादा डील में डिटेल करने के लिए और इस पर थोड़ी डिटेलिंग करने के लिए हम थोड़ा ट्वेल्थ की बातें करते हैं, ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते हैं। तो अभी वो सब डिटेल की बातें मैं नहीं करूंगा यहाँ पर। हम छोटा छोटा इलेवंथ क्लास का जो इलेवंथ के बच्चे हैं उनके लिए विशेष वीडियो है ये, और उनके लिए थोड़ा सा ठीक ठाक काम यहाँ पर कि हाँ यार अब चीजें धीरे धीरे क्या ना सेट हो सकती हैं और कैसे कैसे काम कर सकते हैं। तो दादा एक फंक्शन है ये भी। अच्छा ये फंक्शन है क्या? वन टू थ्री और दिस इज ए बी, तो टू चला गया यहाँ पर, थ्री चला गया, फंक्शन है क्या? नहीं सर फंक्शन नहीं है। क्यों? क्योंकि सर यहाँ पर क्या है ना, आप चलो वन मान लेते हैं। सर फंक्शन ने ये कहा था कि every element should be placed, यानी कि बी में कोई खाली नहीं रहना चाहिए सर, बी में कोई खाली नहीं रहना चाहिए, तो कुछ ना कुछ दादा वहां पर गेम होना चाहिए। अच्छा तो सर ये दुनिया फंक्शन है क्या? हाँ हम भी फंक्शन है, हम भी मशीन है। इनपुट, खाना खाया, सांस जी रहे हैं, बोल रहा हूं, ये सब आउटपुट है नहीं। तो देखो एक इनपुट के आंसर्स बहुत सारे आ रहे हैं, बोलना, चलना, मतलब हिलना, है ना, और घूमना, दौड़ना, ये सब क्या है? आउटपुट है। ये एनर्जी वाला कॉन्सेप्ट आउटपुट है। तो देखो एक इनपुट पे आउटपुट बहुत सारे आ सकते हैं, नहीं आ सकते, हाँ फिर फंक्शन नहीं होगा। एक इनपुट आउटपुट बहुत सारे आ गए, फंक्शन नहीं, रिलेशन है लेकिन। तो हमारी बॉडी एक कंप्लीट रिलेशन है, खाने के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो फंक्शन नहीं है। फंक्शनिंग मतलब होता है एक इनपुट लिया और कुछ प्रोसेसिंग करी और आपको आउटपुट दे दिया कि अच्छा साहब ये लो, हमारी गाड़ी हो सकती है, स्कूटर हो सकता है, बाइक हो सकती है, bike like a machine, laptop, जो कैमरा आपके सामने है ये रहा आपके सामने, मैं बोल रहा हूँ दिस इज इनपुट, प्रोसेसिंग हो रही है यहाँ से यहाँ तक पूरी मशीन लगी है, ये भी एक मशीन है दादा, ये मशीन लगी है और इस पर कुछ प्रोसेसिंग हुई और आपके पास आवाज़ चली गई, तो आपने देखो मैंने इनपुट दिया, प्रोसेसिंग हुई, मशीनरी हुई, तो this is like a function, output मिला। जैसे पीडब्ल्यू की बात करिए, आप यहाँ पर पढ़ रहे हो, है ना, आप पढ़ने आए, प्रोसेसिंग कौन करेगा? पीडब्ल्यू या हम लोग मिलके सब आपको पढ़ाएंगे, दो साल अच्छे से मेहनत करेंगे, सारे काम करेंगे, आपकी प्रोसेसिंग हुई, आउटपुट क्या आएगा? आउटपुट ज़्यादा एक्चुअली आईआईटी, एनआईटी, है ना, ये सब आपके हाथ में आना चाहिए, राइट। तो ये सब क्या है दादा, यहाँ पर हम छोटी छोटी चीज़ों के बारे में बोल सकते हैं कि हाँ अपना जो गेम है ना दादा वो कैसे चल रहा है और फंक्शनिंग का मतलब यहाँ पर क्या है और कैसे कैसे आप इसको देख सकते हैं। अच्छा दादा, बाई ग्राफ से भी फंक्शन पे कमेंट कर सकते हैं हम, बाई ग्राफ से भी फंक्शन पे कमेंट कर सकते हैं। जैसे दादा मान के चलो this is like a X axis और ये वाई एक्सिस है। अब मुझे बताओ क्या ये फंक्शन है? हाँ सर क्लियरली फंक्शन है, लेकिन सर ऐसे क्लिक नहीं होगा। आप ऐसा एग्जांपल दो हमें एक जिससे हम बता पाएं कि ये फंक्शन नहीं है। जैसे एक फंक्शन आपने ऐसे लिया दादा, अब मैं आपसे बोलूं कि ये लो, क्या ये फंक्शन है? सांप जैसा। <laughs> अरे यार सर नहीं है फंक्शन। कैसे? देखो दादा आप एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींच लो, वर्टिकल लाइन खींचो, आप कोई भी एक, ये आपने खींच दी वर्टिकल लाइन, तो देखो गौर से देखो, इस लाइन का एक्स कोऑर्डिनेट सेम रहेगा, इस लाइन का एक्स कोऑर्डिनेट सेम रहेगा। तो अगर मैं बात करूं तो जैसे एक्स कोऑर्डिनेट मान लेते हैं इसका टू कोमा यहाँ पांच आएगा एलिमेंट हाइट, सर ये होगा टू कोमा तीन मान लेते हैं, सर ये होगा टू कोमा माइनस सिक्स। तो आपने देखा दादा जो टू है ना वो मैप कर रहा है पांच पर भी, टू मैप कर रहा है तीन पर और टू मैप कर रहा है माइनस छह पर। Not a function.
not a function. समझ गए ना? तो ग्राफ से भी कमेंट कर सकते हैं हम, ग्राफ के बारे में भी कुछ कह सकते हैं कि हाँ सर कैसे देखेंगे हम कि फंक्शन है कि नहीं। सर अगर हमने एक वर्टिकल लाइन खींची और वर्टिकल लाइन एक से ज्यादा बार पॉइंट पे कट कर रही है तो आपका फंक्शन नहीं होगा। जैसे दादा मैंने आपसे कहा क्या ये फंक्शन है Z, this is like a X और ये वाई, ये लो ये एक्स है ये वाई है। अब बताओ क्या ये फंक्शन है? नहीं सर, नॉट अ फंक्शन, क्योंकि जब आप वर्टिकल लाइन खींचेंगे तो तीन जगह कट करेगी, which is not a function, यानी कि एक पॉइंट के लिए तीन आउटपुट आ रहे हैं, तो this is not a function. तो हम ऐसे भी कह सकते हैं, ग्राफ से भी थोड़ा सा कमेंट दादा यहाँ पर कर सकते हैं और कैसे कैसे चीजों के बारे में बता सकते हैं। दादा फंक्शन की बात करी जाए तो ए टू बी है ना, A to B, list A है लिस्ट बी है, प्रोसेसिंग हो रही है, फंक्शन में कुछ काम हो रहा है, लिस्ट ए से कुछ एलिमेंट उठाई जा रही है किसी फंक्शन के तहत, किसी कंडीशन के तहत, और लिस्ट बी में उनका आउटपुट दिया जा रहा है। अच्छा दादा, इसको हम वैसे प्री इमेज बोलते हैं, प्री इमेज, ठीक है दादा। इस लिस्ट को बेटा हम कोडोमेन बोलते हैं, कोडोमेन। अच्छा, कोडोमेन के अंदर किसी फंक्शन के थ्रू जब हमारी मैपिंग होगी और जो आंसर आएगा, यानी कोडोमेन के अंदर दादा इसके अंदर रेंज आता है, इसके अंदर होता है रेंज, जिसको हम कई बार इमेज भी कहते हैं, मैं बताऊंगा कैसे। प्री इमेज को कई बार अपन डोमेन भी कहते हैं। ये सब नॉर्मल वर्ड्स हैं दादा, है ना। तो जैसे छोटी छोटी कहानी देती देखी जाए दादा, अगर मान के चलो ये एक लिस्ट ए है और ये एक लिस्ट बी है, है ना, ये एक लिस्ट बी है दादा, है ना। यहाँ पर आ, अपन कुछ ऐसा काम करते हैं, जैसे मान के चलो दादा एक फंक्शनिंग हो रही है ए टू बी पर, वाह मजेदार फंक्शनिंग, इंक्रीजिंग, बढ़ते हुए फंक्शनिंग, ठीक है, एक फंक्शनिंग हो रही है और फंक्शनिंग इस बार ऐसी हो रही है कि दादा आपने हम्म, कुछ एलिमेंट ले लेते हैं, कुछ एलिमेंट ले लेते हैं, मान के चलो इस लिस्ट में एक लिस्ट टी टू है और ये कोको है, ये राहुल है, है ना, और ये अपने डालू भाई हैं, ठीक है, चार लोग हैं हमारे, मान के चलो दादा पीडब्ल्यू में पढ़ने आते हैं, मेहनत करी इनके साथ, फंक्शनिंग करी, प्रोसेसिंग करी पूरी। और बी जो है ना ये आईआईटीज की लिस्ट है, list of IITs, list of IITs. तो मान के चलो this is like a Bombay वाली आईआईटी हो गई, ये मद्रास हो गई, है ना, पूरी लिख लेते हैं हम, कोई दिक्कत नहीं है। ये गुवाहाटी हो गई दादा, ये अपना आईआईटी दिल्ली हो गया, और डॉट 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 टोटल तेईस आईआईटीज हो गई, ट्वेंटी थ्री आईआईटीज हो गई। दादा प्रोसेसिंग करी आपने, मशीनरी पे काम करा, इनपुट लिया, टीटू भाई से थोड़ी मेहनत करवाई, प्रोसेसिंग हुई, दो साल के बाद इन्होंने एग्जाम दिया, एग्जाम देने के बाद और इनको जो अलॉट हुआ ना दादा यहां पर, वो मान के चलो इसको आज दिल्ली अलॉट हो गया।
अच्छा कोको भाई को भी दिल्ली मिल गया, ये लो। अच्छा सर, अच्छा दादा राहुल को यहां पर मद्रास मिला मान के चलो, और डालू भाई को मान के चलो बॉम्बे मिल गया। तो this is clearly a function, ये एक फंक्शन है। देखो लिस्ट ए के सारे एलिमेंट प्लेस्ड हो गए, सारे एलिमेंट प्लेस्ड हो गए दादा, तो इसको हम बोलेंगे इमेज, सॉरी प्री इमेज। ये जो एलिमेंट्स हैं बेटा, ये जो एलिमेंट्स हैं, जितने भी एलिमेंट्स हैं, इनको बोलेंगे डोमेन, डोमेन। और ये जो पूरी लिस्ट बी है ना, this is completely list B, इसको बोलेंगे कोडोमेन। गुवाहाटी को थोड़ा नीचे डालते हैं, यहां से निकालते हैं, हाँ, ताकि हम उसका बक्सा बना पाए। ये गुवाहाटी और बाकी की आईआईटीज। दादा ये है आपका रेंज, जो आंसर आ रहा है, जो आउटपुट है, जो आउटपुट है वो होता है रेंज। जो आपको आउटपुट मिल रहा है ना वो होता है रेंज, वो है रेंज। समझ रहे हो गुरु? ये आपका है रेंज। तो देखो डोमेन आ गया, कोडोमेन आ गया, रेंज आ गया, और इसी रेंज को हम कई बार इमेज भी कहते हैं, इसको कई बार हम इमेज भी कहते हैं दादा। अच्छा, अब अगेन इलेवेंथ क्लास के हिसाब से छोटा छोटा एक बार हम चीजें देखेंगे यहां पर। भाई ज्यादा देखना तो सही नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ा थोड़ा आइडिया लगा सकते हैं कि कैसे क्या सीन है गुरु यहां पर, ठीक है, थोड़ा थोड़ा देख सकते हैं। डोमेन का कॉन्सेप्ट आ गया, कोडोमेन आ गया, रेंज आ गया। अच्छा बेटा, अब ये तो नॉर्मल लिस्ट हो गई आपकी। अब जो काम चलेगा ना, जो पूरा maths आपका टिका हुआ है वो इस पर टिका है दादा, रियल टू रियल पे, रियल टू रियल पे। This is the function, function real to real. इसको बोलते हैं प्री इमेज, प्री इमेज, और इसको कोडोमेन। ठीक है, ऐसे समझो आप डोमेन। कोडोमेन का जो आउटपुट आएगा उसको कहेंगे हम रेंज। तो हम रेंज के क्वेश्चंस करेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है दादा। प्री इमेज का जो आउटपुट आएगा उसको हम कहेंगे डोमेन, तो हम डोमेन के क्वेश्चन करेंगे। तो डोमेन इसका सबसेट हो गया, रेंज इसका सबसेट हो गया। ये छोटी छोटी कहानी है आपका। रियल टू रियल पे दादा गेम खेला जाता है। जैसे मैं आपसे अगर बोलूं, जैसे आपसे अगर किसी ने पूछा कि भैया find Find domain of f of x which is equal to one upon x. ये मशीन जो है दादा, ये मशीन का इनपुट बताना है। अच्छा, अब देखो यहां पर फंक्शन को डिफाइन नहीं करा उसने कुछ भी, तो हम, मैंने आपसे कहा कि आपका जो फंक्शन है ना वो डिफाइन है natural to natural, natural to natural, यानी कि दादा आप जो उसको इनपुट दे रहे हो ना वो इनपुट यहां से देंगे, और आपके जो आउटपुट है वो भी नेचुरल आने चाहिए, वो भी नेचुरल आने चाहिए। तो सर ये लो मशीन, ये मशीन है सर हमारे पास f of x one upon x, आप इसको इनपुट दे रहे हो सर, इनपुट दे रहे हो सर, आप इसको, आप इसको इनपुट दे रहे हैं नेचुरल नंबर, लेकिन सर बाहर जो, अ, आउटपुट निकलेगा, बाहर जो आउटपुट निकलेगा वहां तो नेचुरल नंबर आएगा ही नहीं, नॉट अ नेचुरल नंबर, तो नॉट अ नेचुरल नंबर। हाँ कुछ टर्म्स के लिए आ सकता है सर। तो देखो दादा, जब आपने मान के चलो बेटा इसको वन दिया, वन दिया तो वन दिया तो वन आ गया, टू दिया तो हाफ निकलेगा बाहर, फिर क्या आएगा one by three dot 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 ऐसे आएंगे, ये सब आपका आउटपुट आ जाएगा पूरा। लेकिन हमारा आउटपुट में केवल नेचुरल नंबर ही लेने हैं, तो हमारा आउटपुट केवल नेचुरल नंबर वन ही माना जाएगा बस। तो इस तरीके से तो दादा कुल मिला के कहने का मतलब यह है कि जब फंक्शन डिफाइन ना किया हो कि कहां से कहां तक डिफाइन है, कहां से कहां तक उस पर कमेंट कर सकते हैं, तो उस केस में जो है ना हम ज्यादा बात ही नहीं कर पाएंगे। उस केस में फिर हमें लेट करके चलना पड़ेगा कि हमारी जो रियल टू रियल पे बात हो रही है, यानी कि दादा अगर फंक्शन आपको ये दिया है ना कि f of x equal to one upon x, तो आपको ये लेट करके चलना है बेटा कि रियल टू रियल पे गेम खेला जा रहा है, रियल टू रियल। अच्छा अब सर इसकी डोमेन क्या हो सकती है? भैया ये मशीन है, आपने इसको इनपुट दिया, ये आपने इनपुट दिया इसको ऐसे, ठीक है, और ये बाहर आउटपुट आ गया, तो ये एफ ऑफ एक्स है, आपकी मशीन है दादा वन अपॉन एक्स। अब इसको इनपुट क्या दोगे आप? इनपुट, वैसे इनपुट के नाम पे आपको बोला गया है कि आप रियल नंबर दो, लेकिन जब आपको सही इनपुट मिलेगा, जब कहते हैं ना सही मौके की तलाश होती है तभी इंसान काम करता है, तो सही मौका सही इनपुट, तो जो सही इनपुट है उसको डोमेन बोलते हैं। जो सही इनपुट है ना बेटा उसी को डोमेन कहा जाता है। तो डोमेन का मतलब हो गया यहां पर कि भाई इनपुट आप कुछ भी दे दो, जीरो मत दे देना बस, क्योंकि जीरो पे मशीन फट जाएगी, जीरो पे मशीन फट जाएगी, जीरो मशीन काम ही नहीं करेगी भाई, कैसे काम करेगी जीरो पर? तो दादा ये छोटी छोटी चीजें थोड़ी सी हमें समझनी पड़ेंगी कि हाँ कैसे कैसे काम चल रहा है, क्या चीजों को देख रहे हैं हम और कैसे कैसे अपना सीन है। तो दादा अगर डोमेन की बात करी जाए तो this is like a domain. अच्छा अब आउटपुट जो आएंगे, रेंज जो आएगा इसका, रेंज मतलब आउटपुट, रेंज में क्या क्या मिलेगा आपको? सर रेंज में जो है ना हमें सब कुछ मिल जाएगा।
सर रेंज में सब कुछ नहीं मिलेगा सर, बेटा आप थोड़ा सोचना पड़ेगा रे हल्का सा, रेंज के लिए अच्छे अच्छे कमेंट करने पड़ेंगे हमें। और रेंज क्या है ना, थोड़ा प्रेडिक्शन टाइप का है कि सर देखो आपने वन दिया वन मिल गया, सिक्स दिया पंद्रह दो, नाइन पॉइंट इलेवन दो, कुछ भी दो, लेकिन रेंज में जो है ना सर हमें कभी जीरो नहीं मिलेगा। तो रेंज में भी सर आंसर रियल नंबर आ जाएगा, लेकिन उसमें भी कभी जीरो नहीं आएगा। देखो कैसे, जैसे आपने बेटा y की value which is equal to one upon x, अब मैं तुमसे कहूं कि x की किस वैल्यू के लिए y का आंसर जीरो आएगा, तो तुम्हें लग रहा होगा कि अरे यार सर x की वैल्यू इंफिनिटी ले लेते हैं, लेकिन क्या ये फिक्स है क्या? Is it fix? Oh no sir, तो इसका मतलब जीरो कभी आ ही नहीं सकता, जीरो कभी आ ही नहीं सकता। तो फिर क्या कर सकते हैं दादा, हम कैसे बात कर सकते हैं? तो this is like a machine. Machine की तरफ देखेंगे ना तो देखो क्या मसाला डाल रहे हैं, क्या मसाला मिल रहा है, तो थोड़ा थोड़ा हमें आइडिया मिल सकता है कि अच्छा बाबा ऐसा ऐसा सीन है। तो दादा अब हम थोड़ी सी कंप्लीट बातें फंक्शनिंग की करेंगे, फंक्शन के बारे में करेंगे, हल्के हल्के से रेंज के बारे में कुछ कमेंट पे करना चाहेंगे। तो यही सब दादा हमें छोटी छोटी चीजों पे दादा यहाँ पर बात करनी है। हालांकि इसकी डिटेलिंग जो है ना ट्वेल्थ क्लास में देखेंगे, लेकिन हाँ थोड़ा सा भी ब्रीफ आइडिया ले लेते हैं, चीजों के बारे में देख लेते हैं। दादा लेट आपका फंक्शन है यहां पर और रूट के अंदर x minus one. अब देखो अगेन आपको डिफाइन नहीं करा, डिफाइन नहीं करा है रे, लेकिन हम मान के चलेंगे रियल टू रियल पे है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा है कि भैया मुझे डोमेन बताओ इसकी, और सेकंड क्वेश्चन पूछा है रेंज बताओ, रेंज बताओ या are of F कहते हैं इसको, इसको बताइए दादा। ये मशीन है आपकी, ये लो मशीन एफ ऑफ एक्स, जो कुछ इस तरीके से मसाला ऑपरेट कर रही चीजों को। अच्छा दादा इसको इनपुट देते हैं एक बार, ये इसका इनपुट। अब जो इनपुट आप दोगे ना जिसपे मशीन काम करे, वर्क करे, भाई हर चीज की कैपेबिलिटी होती है, हर चीज का एक तरीका होता है, है ना भाई। आप मान के चलो चार रोटी खाते हो, मैंने कहा भाई चालीस रोटी इसके मुंह में साले ठूंस दो, <laughs> तो दादा वो फिर ठूसना हो गया, नहीं मजा नहीं आएगा फिर आपको। तो ऐसा ही है। तो दादा इनपुट का मतलब होता है आप मशीन को वो आइटम दें जिसपे मशीन वर्क करे, मशीन काम करे, है ना। तो वही सारी चीजें दादा, मान के चलो गन्ने की मशीन है, जूस निकाल रहे, गन्ना डाल दिया जूस निकल गया, है ना। अब उसमें लोहे का पाप डाल दिया तो जूस थोड़ी निकलेगा, कोई लोहे की रॉड डाल दी बड़ी सी, तो आपको वही आइटम देने हैं मशीन को, वही आइटम आपको ढूंढ के लाने हैं जिससे मशीन आपकी काम कर जाए। तो उन आइटम को ढूंढने का जो प्रोसेस है उसको डोमेन कहते हैं, और जो आंसर देगी, जो आउटपुट आएंगे उनको अपन रेंज कहते हैं। ठीक है सर। तो इनपुट जैसे ही मैंने इसको ना इनपुट दिया मा-, दादा मान के चलो वन, मैंने इनपुट दिया जीरो, जीरो पर मशीन ट ट करेगी मस्त आराम से, नहीं बनेगी बात, क्योंकि रूट के अंदर नेगेटिव, मशीन ने मना कर दिया कि भैया इसके बारे में तो हमें खुद नहीं पता, हमें खुद नहीं पता कि इसके बारे में क्या सीन है, मैं क्या निकालूंगा इसके बारे में, तो ये रो गया साहब। तो आप इसको इनपुट क्या देना चाहेंगे सर? हम इसको इनपुट, अब ना इस क्वेश्चन को मशीनी तौर पर सॉल्व किया जाएगा। सर इसको जो भी आप इनपुट देंगे वो इनपुट ऐसा दो कि ये चीज पॉजिटिव आ जाए, क्योंकि एक्स तो अननोन है। तो फॉर इनपुट, फॉर इनपुट या डोमेन हम कह सकते हैं कि x minus one should be positive होना चाहिए, ऐसी डोमेन लो, ऐसी x की वैल्यू लो। सही बात है सर। तो इसको हम कह सकते हैं x minus one greater than equal to zero positive को मैथमेटिक्स में, और x greater than equal to one. तो अब इनपुट आपको पता लग गया कि x की वैल्यू वन या उससे बड़ी ले आओ आप। तो डोमेन क्या आ गया सर? डोमेन वन से लेके इन्फिनिटी कुछ भी डाल दो, कोई दिक्कत नहीं है, इसकी डोमेन हो गई। अच्छा, तो दादा आपको वैल्यू ऐसी फाइंड करनी है जिसपे आपकी मशीन काम करने लग जाए, मशीन कुछ कहने लग जाए, तो फिर आप धीरे धीरे क्या है ना कमेंट कर सकते हैं कि हाँ यार अब धीरे धीरे इसके बारे में ना बोला जा सकता है, चीजों पे कमेंट कर सकते हैं। तो दादा मैं छोटा छोटा अपन वही इलेवेंथ क्लास के फंक्शन के बारे में बात करेंगे। रेंज, वाह रेंज में आंसर। अच्छा दादा रेंज सबसे छोटी वैल्यू क्या होगी? छोटी वैल्यू क्या देगी मशीन, और सबसे बड़ी वैल्यू क्या देगी? वही रेंज है, सबसे बड़ी वैल्यू। अच्छा, सबसे छोटी वैल्यू क्या देगी रे सर? तो रेंज आर एफ हमें नहीं पता, लेकिन सबसे बड़ी वैल्यू तो सर ये इन्फिनिटी देगी, क्योंकि हमने एक्स की वैल्यू डाल दी दस लाख करोड़, तो दस लाख करोड़ का रूट, हाँ ठीक है सर, सबसे बड़ी वैल्यू इन्फिनिट होगी। सबसे छोटा आंसर क्या देगा मशीन? आ, ये थोड़ा सही है दादा, ये थोड़ी सी जुगाड़ सही है रे, कैसे बोले अब क्या करें दादा? तो सर x की वैल्यू जब इसको वन देंगे ना हम, तो रूट जीरो हो जाएगा, और रूट जीरो की वैल्यू जीरो होती है, जीरो से छोटा कभी नहीं देगा ये। तो हमने इसकी रेंज भी निकाल दी, देखो zero to infinity, one to infinity. थोड़ा मजा आ रहा है रे, मजा आ रहा है कि हाँ रेंज और ये मतलब मशीनी तौर पर चीजों को देख रहे हैं ना, तो हमें एक आइडिया लग रहा है कि अच्छा इसका जो आउटपुट निकलेगा ना, आउटपुट में हमेशा जो आंसर्स आएंगे वो जीरो से लेकर इन्फिनिटी आएंगे, और जीरो टू इन्फिनिटी पर ही आप कमेंट कर सकते हैं, उसके बारे में ही दादा आप बोल सकते हैं। तो थोड़ा मशीनी अंदाज से देख रहे हैं ना चीजों को, तो एक अलग लेवल का स्वाद आ रहा है, एक अलग लेवल की कहानी थोड़ी पैदा हो रही है यहां पर। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दादा इस बार मशीन आपको दी है एफ ऑफ एक्स।
One upon x square minus three x और या प्लस थ्री एक्स माइनस का फोर, ये लो। पहला क्वेश्चन डोमेन बताओ। अच्छा सेकंड क्वेश्चन मशीन की रेंज बताओ। ठीक है, बताओ साहब। अरे यार सर ये छोटे क्वेश्चन है लेकिन मजेदार है। अब दादा आपको ढूंढना पड़ेगा। अरे दादा ये आपकी मशीन अंदाज हो गया, machine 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 machine, f of x which is equal to one upon, इसको ढंग से अगर लिखें तो चार के ऐसे फैक्टर जिनका अंतर तीन हो। क्वाड्रेटिक है, थोड़ी टेंथ क्लास की थ्योरी हमें थोड़ा सा याद है कि और थोड़ी थोड़ी बातों पे कमेंट जरूर और अच्छे खासे तरीके से करा जा सकता है कि हाँ यार कैसे क्या सीन। दादा इसको मैं लिख सकता हूं क्या कि this is like x plus four और इन टू एक्स माइनस वन। हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं दादा। ये आपका इनपुट है ना, यहां से आप इनपुट दो, इनपुट मतलब डोमेन, तो ऐसी वैल्यू आपको देनी है कि मशीन टिंग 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 ऐसे ना करे, नहीं समझ रहे हो ना। मशीन बोलेगा अरे साहब स्वागत है, आने दो, जो वैल्यू आप देना चाहते हैं दीजिए जनाब, हमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो दादा ये इसका इनपुट है, इनपुट सॉरी आउटपुट, आउटपुट मतलब रेंज। चलो डोमेन बताओ सर, डोमेन क्लियरली समझ में आ गया आप क्या गेम खेलना चाह रहे हैं, यानी कि सर हम एक्स की वैल्यू कुछ भी दे सकते हैं, माइनस चार नहीं दे सकते। जैसे ही माइनस चार देंगे मशीन रोने लग जाएगी, अरे भगवान वन अपॉन जीरो क्या करूं इसका मैं, बेटा मैं इसका कुछ नहीं कर सकती, समझ इस बात को। तो मशीन ऐसे कहेगी और आप मना कर देंगे भाई साहब मशीन को ना गलती से आप ना चार मत दे देना, मशीन को गलती से चार माइनस चार मत दे देना। तो दादा इसकी डोमेन की बात करी जाए तो क्या नहीं दे सकते सर, माइनस चार एक एलिमेंट नहीं दे सकते, माइनस चार एक एलिमेंट नहीं दे सकते, ठीक है सर वन भी नहीं दे सकते, तो दोनों को निकाल दिया, बाकी का कुछ भी दो। तो कुछ भी मतलब रियल नंबर में से इस पोर्शन को हटा दो कि रियल नंबर में से कुछ भी दो भैया, गलती से वन मतलब माइनस वन और सॉरी वन और माइनस चार मत दे देना, मशीन फट जाएगी, मशीन रोने लगेगी। अच्छा रेंज पे मजा आएगा अरे गुरु, रेंज आउटपुट सबसे छोटी वैल्यू, सबसे छोटी वैल्यू क्या आएगी रे, छोटी वैल्यू और सबसे बड़ी वैल्यू, सबसे बड़ी वैल्यू। मजा आने वाला है सर। ये रेंज का जो कॉन्सेप्ट है ना, चलो इनपुट तो फिर भी आसान है, इनपुट पर तो फिर भी आप कमेंट कर सकते हैं, लेकिन रेंज वाकई मजेदार, वाकई स्वादिष्ट। रेंज के लिए आपको दादा चीजें पता होनी चाहिए, जैसे यहां पर क्वाड्रेटिक के बारे में पता होना चाहिए, क्वाड्रेटिक के बारे में आपके सामने चीजें होनी चाहिए कि हाँ क्वाड्रेटिक के बारे में थोड़ी सी जानकारी हमारे पास है और हम अच्छा खासा कमेंट उस पर कर सकते हैं।
या sir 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 अब इसके लिए मुझे थोड़ा अलग कॉन्सेप्ट, अलग चैनल के थ्रू जाना पड़ेगा, लेकिन डटे रहे मैदान में, परेशानी को डील करो कि ये समस्या आपके सामने आती तो आप क्या करते, कि यार इसकी सबसे छोटी वैल्यू क्या आएगी और सबसे बड़ी वैल्यू क्या आएगी। अगर ये चीजें दादा आपने बोल दी ना, क्या बात है, बल्ले बल्ले हो जाएगी दादा अपनी, मजा ही मजा, स्वाद ही स्वाद। तो पहले डोमेन पे काम करा जाए। नहीं सर पैरेलली लेके चलो सर, हम समझ रहे हैं परेशानी वाला कॉन्सेप्ट क्या क्या है, क्या क्या परेशानी आ सकती है। तो दादा हमें सबसे छोटी वैल्यू और सबसे बड़ी वैल्यू, मशीनरी को उठाना पड़ेगा। मशीनरी उठा लो दादा, मशीनरी उठाओ। मशीन क्या थी आपकी? मशीन एफ, जिसको आप वाई भी बोलते हैं, which is equal to one upon, sir ये तो क्वाड्रेटिक है, x square plus three x minus का फोर। अब सर ये कब मिनिमम देगा कब मैक्स देगा, बहुत जी घबरा रहा है सर हमारा। और किस वैल्यू पे मिनिमम देगा, किस वैल्यू पे सबसे छोटा आंसर आएगा, ये सब कहना बहुत मुश्किल है रे, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। लेकिन नहीं रे, कर सकते हैं, कुछ तो होगा समाधान, कुछ तो होगी बातें, कुछ तो मजेदार यहां पर कहानी होनी चाहिए। अच्छा तो सर क्यों ना दो चार क्वाड्रेटिक के क्वेश्चन करे जाएं। हाँ पहले क्वाड्रेटिक के क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर आपकी कहानी समझ में आ जाएगी। तो दादा फिर अपन डील करेंगे इसको। दादा मैंने आपसे इस बार फंक्शन दिया है f of x which is equal to x square plus four x minus का सिक्सटीन। ये लो डोमेन, पहला क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन रेंज। कैसे करेंगे रे, क्या करेंगे दादा? सर अगेन मशीन की तरह सोचेंगे हम, तो अगेन मशीन की तरह सोचेंगे सर। तो इनपुट क्या दें कि मशीन चिल्लाए ना, मशीन काम करने लग जाए कि भैया मुझे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है रे। अब बार बार जब क्वाड्रेटिक की बात आती है, फंक्शन कैसा भी हो सकता है रे यहां पर। अभी मैं ज्यादा हार्ड फंक्शन नहीं ले रहा हूं, छोटे छोटे फंक्शंस पे हम सोचने की कोशिश कर रहे हैं। सर इसका जो इनपुट आपको देना है ना, इसका जो इनपुट है, जो डोमेन है, इसकी जो इनपुट है, जो डोमेन है, वो क्या हो सकती है रे? सर इसकी जो इनपुट है ना, वो ऐसी देनी है कि ये चीज पॉजिटिव हो, तो अल्टीमेटली इसी को सॉल्व कर लो सर। तो सॉल्व करो, तो for domain, for domain x square plus four x minus sixteen की वैल्यू पॉजिटिव होनी चाहिए। सही बात सर, इसको ढंग से देखेंगे हम तो ये तो x प्लस टू का होल स्क्वायर लग रहा है मुझे, और माइनस का बीस लिख सकते हैं, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, ये भी सही है सर।
यानी कि सर ये आ गया x प्लस टू का whole square greater than equal to twenty, या फिर इसको ऐसा लिख सकते हैं क्या सर थोड़ी देर के लिए, तो x प्लस टू का स्क्वायर और माइनस रूट ट्वेंटी का स्क्वायर। ये कहाँ जा रहा है सर क्वेश्चन अपना, कैसे सोच रहे हैं हम दादा? इनइक्वालिटीज, इनइक्वालिटीज कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा होगा, वैसे सेट के बाद इनइक्वालिटीज ही पढ़ाता हूं मैं जनरली, लेकिन हाँ फिर भी आप थोड़ा बहुत जानते हैं, तो हम इनइक्वालिटी की तरफ मूव कर रहे हैं। A square minus B square, एक ब्रैकेट में दोनों का सम और दूसरे ब्रैकेट में दोनों का डिफरेंस। ये लो दादा, greater than equal to zero, using sign scheme method. भाई इसका क्रिटिकल पॉइंट और इसका क्रिटिकल पॉइंट, दोनों क्रिटिकल पॉइंट को लिस्ट कर लो रे। यहां पर पहला क्रिटिकल पॉइंट आएगा minus two minus root twenty. मैंने क्या करा, इस बक्से को जीरो डाल दिया रे, उस बक्से को जीरो डालेंगे तो ये आ जाएगा two plus root twenty minus two plus root twenty, ये लो, ठीक है, सॉरी, हाँ भाई दादा। अब सर जब x की वैल्यू इस क्वांटिटी से बड़ी डालेंगे तो इस क्वांटिटी से जब वैल्यू बड़ी होगी ना, तो आंसर हमें ये चीज मिलेगी पॉजिटिव, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव। बहुत अच्छे तरीके से आपको पता होना चाहिए हमें कौन सा पोर्शन लेना है, पॉजिटिव वाला। तो हम ये कमेंट कर पा रहे हैं, थोड़ा सा टेढ़ा क्वेश्चन है, थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, हम कमेंट ये कर पा रहे हैं कि x की वैल्यू जो है ना minus two plus under twenty से बड़ी लेनी है आपको हमेशा, यानी आपके इनपुट में दादा मशीन में ना आपको minus two plus under two से बड़ी वैल्यू और, अ, minus two minus under twenty से छोटी वैल्यू आपको दादा लेके आनी है, तभी आपकी मशीन बार बार अच्छे तरीके से आपका वेलकम करेगी, क्योंकि इसके बीच में कुछ ले आए ना मशीन फट जाएगी। क्यों? क्योंकि सर रूट के अंदर नेगेटिव अनडिफाइंड। ठीक है, ठीक है, ठीक है सर, ये इतना समझ गए, तो ये इसकी डोमेन हो गई। तो अल्टीमेटली दादा डोमेन रेंज के नाम पे जो है ना, मुझे लगता है कि पूरा गेम जो है ना दादा, यहां पर पूरा गेम इनइक्वालिटी का है। हल्का सा इनइक्वालिटी का कॉन्सेप्ट आपको शायद पता होना चाहिए, तो आपकी थोड़ी काफी अच्छी खासी बात बन सकती है। अब इसमें डिफरेंट फंक्शन कितने भी हो सकते हैं, क्वाड्रेटिक वाले कॉन्सेप्ट को ज्यादातर कैसे डील करते हैं हम लोग, क्या उसका सीन होता है, वो सारी बातें क्वाड्रेटिक के अंदर भी पढ़ोगे आप, इसके अंदर भी पढ़ोगे। रेंज की बातें करें तो रेंज के लिए दादा हाँ इसके बारे में फिर थोड़ा पता होना चाहिए, इसकी सबसे छोटी वैल्यू क्या आएगी और सबसे बड़ी वैल्यू क्या आएगी, समझ रहे हो दादा? तो यही सारे क्वेश्चंस का जवाब हम ढूंढेंगे, प्रॉब्लम पे काम करेंगे। इसी चीज की, इसी चीज की जरूरत हमें है रेंज को डील करने के लिए, है ना, रेंज को डील करने के लिए।
करने के लिए हमें क्या-क्या लगेगा? सर हमें क्वाड्रेटिक का बेसिक ज्ञान होना चाहिए, क्वाड्रेटिक का बेसिक नॉलेज है ना, नॉलेज। सर हमें इनइक्वलिटी के बारे में पता होना चाहिए। सर हमें sign scheme method, sign scheme method के बारे में पता होना चाहिए। सर हमें इनइक्वलिटीज के बारे में थोड़ी जानकारी होनी चाहिए, इनइक्वलिटीज के बारे में थोड़ी जानकारी होनी चाहिए। और हम परफेक्ट स्क्वायर के बारे में थोड़ी सी जानकारी रखते हैं क्या? परफेक्ट स्क्वायर के बारे में जानकारी रखते हैं क्या? तो सर ये डोमेन और रेंज, डोमेन और रेंज को हम ऐसे ही डील करेंगे, है ना। जब तक ये तीन चार चीज हमें नहीं पता ना, हम ज्यादा बातें नहीं कर सकते, ठीक है। तो वीडियो को थोड़ा आसान बनाते हैं, चीजों को थोड़ा आसान बनाते हैं दादा। तो मुझे ऐसा लगता है कि इस क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से डील करने के लिए और थोड़ा डिटेल में देखने के लिए इन चारों बातों को जब तक हम नहीं कर लेते, इन चारों बातों को जब तक हम डील नहीं कर लेते, तब तक रेंज पे अभी अभी राइट now comment करना मुश्किल है। क्या करें सर? तो रिलेशन होता क्या है, फंक्शन होता क्या है, ये हमने फाइंड करने की कोशिश करी थी दादा। यहां पर हमने ये फाइंड करने की कोशिश करी थी यहां पर, ओके। तो मुझे ऐसा लगता है बेटा कि अब देखो भाई दादा कहानी कुछ ऐसी है, छोटे छोटे क्वेश्चन आप लिख सकते हो, मैं थोड़े से क्वेश्चन आपको दे सकता हूं होमवर्क के लिए कि फाइंड रेंज एंड डोमेन। हाँ छोटे छोटे क्वेश्चन दे सकता हूं मैं, ताकि हम आगे कुछ करें, इनइक्वालिटी इनइक्वालिटी डील करें तो आपको आइडिया लग जाए। पहला question, f of x which is equal to x square, है ना, upon x minus one. Domain और रेंज दोनों निकाल के लाने हैं। F of x which is equal to one upon root के अंदर x minus one, domain range f of x. अब कुछ नए नए फंक्शन भी ऐड कर देता हूं, जैसे मोड ऐड कर दिया मैंने, मोड एक्स माइनस तीन। अच्छा तो सर ये सारी चीजें आपको पता अभी होना नहीं चाहिए, ठीक है, ट्वेल्थ क्लास का कॉन्सेप्ट है, लेकिन हाँ धीरे धीरे बात कर सकते हैं आप। चार के लिए दादा हम यहां पर कहें कि f of x which is equal to root के अंदर, अब देखो मैं धीरे धीरे लॉग और इन सब की एंट्री कर रहा हूं, मैंने कहा लॉग एक्स माइनस सिक्स। अच्छा तो ये तीन चार क्वेश्चन दादा आपको ट्राई करके लाने, फिर अपन इसकी प्रॉब्लम पे बात करेंगे। यानी कि अल्टीमेटली देखा जाए तो सर अब हम फंसेंगे तो वहां फंसेंगे जहां पर हमें उस फंक्शन की नॉलेज नहीं है, जैसे लॉग, जैसे एक्सपोनेंशियल, जैसे साइन, जैसे ट्रिगो, जैसे ग्रेटेस्ट इंटीजर, जैसे सिग्नम। अच्छा हाँ, लेकिन सर इतना समझ गए हम, इतना तो जरूर समझ गए कि हाँ पिक्चर में क्या हो रहा है, क्या है उसका सीन और कैसे चीजों को दादा हम देख रहे हैं। तो भाई आज के लिए इतना ही करते हैं। मेरा केवल मानसिकता इस कॉन्सेप्ट के पीछे ये थी कि रिलेशन नाम का वर्ड और फंक्शन नाम का वर्ड आपके माइंड में कैसे भी आ जाए। रही प्रॉब्लम्स की बात, तो प्रॉब्लम्स के लिए अलग से कुछ डिजाइन करते हैं, जल्दी आपको पता लग जाएगा चैनल पे। भैया इसको सारे बच्चे एक दूसरे के साथ शेयर करें, इतना ही चाहिए और ज्यादा कुछ दादा नहीं चाहिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही करते हैं। थैंक यू वेरी मच, जय हिंद, मस्त रहें, व्यस्त रहें, और एक आवाज बोल दो दादा, 1 2 3 हल्ला बोल। Thank you, thank you very much.